ये व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग, welcome back to another game play video. तो गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं minecraft. तो जैसे कि आप सभी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में फाइनली पूरे के पूरे तीन महीने बाद मैंने अपने पोलर बियर के लिए उसका पर्सनल हाउस बना दिया था, जो कि आप लोग को बैक साइड में दिख रहा होगा कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है। तो भी ना फिलहाल इसके अंदर मैंने काफी सारे चेंजेस करे हैं, तो जल्दी से चल करना गाइस यार एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। बाकी एक सेकंड, ये मेरा रॉकेट किस लिए यूज हुआ था? अच्छा हुआ कि मैं बच गया, मैंने एलाइट्रा पहन रखा है। अभी फिलहाल जल्दी से इसके अंदर चलता हूँ, बट हाँ अंदर जाने से पहले ना गाइस यार यहाँ पर मैं इसके लिए नेम टैग मैंने लिया था, तो इसका नाम क्या रखें मेरे को समझ नहीं आ रहा। चलो एक काम करो, आप लोग ना कमेंट में गेस करना कि मुझे इसका क्या नाम रखना चाहिए, मतलब मेरे को बताना, ठीक है, सजेशन देना। अभी फिलहाल जल्दी से हम लोग अंदर चलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका जो घर है उसको मैंने अंदर से काफी ज्यादा चेंज कर दिया है। पहले इधर ब्लॉक्स लगा रखे थे, तो इधर अभी मैंने यहाँ पर एक ग्लास विंडो लगा दिया है ताकि अपने पोलर बियर को ये ना लगे कि उसे अंदर कैद कर रखा है और बाकी उसको बाहर का भी नजारा दिखता रहे। तो यहाँ पर ये देखो मैंने अंदर की तरफ में कुछ फॉल सीलिंग डिजाइन दिया है, और यहाँ पर ये जो मैं मतलब कि ओशन के अंदर से लेकर आया था ना वाली लाइट्स रात में बहुत ज्यादा ग्लो करती है, एक टाइप से एलईडी की तरह काम करती है। तो ये मैंने चारों तरफ लगा दिया जिसके अंदर पूरी रोशनी रहती है। और जो गोल्ड ब्लॉक है इधर लगा दिए, और सिल्क टच से ये वाली जो आइस है तोड़ के मैंने सेंटर में कर दिया, और यहाँ पर कुछ ये बीच में जो स्नो होती है वो लगा दिया है। तो भी फिलहाल काफी ज्यादा बढ़िया लग रहा है अब ये अंदर से। और बाकी आप लोग यहाँ पर बाहर से देख ही पा रहे हो डोर फ्रेम पूरा गोल्ड ब्लॉक का है और डोर भी मैंने चेंज कर दिया, तो मतलब पूरा एकदम बढ़िया मैंने इसे कर दिया है। बट यार देखो अभी फिलहाल ये तो अपना हो चुका है, बट अभी अपना बहुत ज्यादा काम रह रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अपनी कासल की पूरी की पूरी वॉल रह रही है, इस वॉल को पीछे तक पूरा ले जाना है, उसके लिए माउंटेन तोड़ना है, तो बहुत ज्यादा काम है। अब दिक्कत की बात यह है कि मुझे ना बहुत सारे स्टोन ब्रिक्स चाहिए होंगे, जो आप सामने की तरफ में देख पा रहे हो ना ये वाले, और ये मिलते हैं हमें स्टोन से, और स्टोन मिलते हैं कोबल स्टोन से। अगर मैं सामने वाले माउंटेन तोड़ूंगा तो मुझे बहुत सारा कोबल स्टोन मिल जाएगा, फिर उस कोबल स्टोन को मुझे डालना पड़ेगा इस फर्नेस के अंदर ताकि ये उसे कन्वर्ट करे स्टोन में, फिर उसके बाद उसे क्राफ्टिंग टेबल में ले जाकर उसे कन्वर्ट करना है, तो उसमें बहुत सारा टाइम वेस्ट भी होगा और बहुत सारा कोल भी वेस्ट होगा। तो गाइस सर इसीलिए आज मैं बनाने वाला हूं ultra ultimate giant stone farm. मतलब क्या उसके अंदर से ना मेरे को डायरेक्टली ये वाले स्टोन मिल जाएंगे, मुझे कोबल स्टोन नहीं मिलेगा, मेरे को कन्वर्ट करने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी और ना ही मेरे को इधर उधर जाके तोड़ने की जरूरत पड़ेगी, मेरे को ढेर सारा आराम से कलेक्ट हो जाएगा। तो गाइस यार देखो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बहुत ही ऑसम चीज के बारे में बताने वाला हूं, जिससे अपने सभी टीनेजर्स की आधे से ज्यादा प्रॉब्लम तो यूं चुटकियों में सोल्व हो जाएगी। तो यार देखो हमें प्रॉब्लम कहां आती है, जब भी हमें किसी अपने फेवरेट स्ट्रीम को सुपर चैट करना होता है या फिर कुछ खरीदना होता है तो हमें बार बार अपने पेरेंट्स से कैश मांगना पड़ता है, या फिर कभी कभार उनके डेबिट और क्रेडिट कार्ड से ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो बार बार ही उनके पास ओटीपी के लिए जाना पड़ता है। तो इन सभी चीजों का सोल्यूशन मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूं, जो कि है FamPay. तो गाइस FamPay इंडिया का फर्स्ट डिजिटल बैंक है फॉर टीनेजर्स। तो बस आपने इसमें साइन अप करना है और साइन अप करते ही आपको ये कूल कार्ड मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको UPI आईडी भी मिलेगी, तो आप उसे कस्टमाइज भी कर सकते हो। जैसा कि आप लोग मेरे कार्ड पर देख पा रहे हो, इस पर लिखा हुआ है techno gamerz, जो कि बहुत ज्यादा सही लग रहा है। और हाँ, अगर आप मेरे कोड से ज्वाइन करोगे तो आपको हंड्रेड रुपीज का बोनस भी मिलने वाला है। अब आपने कंप्लीटली साइन अप कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले जो चीज है, आपकी एज 18 ईयर्स से कम होनी चाहिए, और दूसरी चीज आपने अपनी KYC करनी है और अपने पेरेंट्स की KYC करनी है, बस, और कुछ भी नहीं। और यार ये बहुत ज्यादा सेफ है और बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। तो जाओ यार, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में चेकआउट करो और हाँ एंजॉय करो। तो ओके गाइस यार, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना, उसको बनाने के लिए जितना भी सामान था ना गाइस, वो मैंने सारा का सारा पहले ही कलेक्ट कर लिया। पहले मैं क्या करता था, वीडियो में कलेक्ट करता था, इससे बहुत टाइम वेस्ट होता था, तो इसलिए मैंने सारा सामान जितना भी यूज था सारा कलेक्ट कर रखा है। इसको कलेक्ट करने में बहुत ज्यादा टाइम लग गया, सबसे ज्यादा टाइम ये पिस्टन बनाने में लग गया। तो यहाँ पर ये देखो, ये जो डिटेक्टर रेल थी ये है, कुछ रिपीटर्स है रेड स्टोन के, और यहाँ पर ये स्काफोल्डिंग जो बैम्बू से मिल जाती है, और ये नॉर्मल अपने स्मूथ स्टोन है, और बाकी थोड़ा बहुत वाटर बकेट है, रेड स्टोन डस्ट है। और हाँ, रेड स्टोन डस्ट अभी मेरे को थोड़ी सी शायद से और चाहिए, तो वो मैं और ले लूंगा। और क्या दिक्कत होगी, ओ ओ भाई ओ कहाँ कहाँ, एक सेकंड, अब ये मारेंगे, ये मेरी एक तो तुम्हारी गलती, तु, तुम्हारे ताऊ का कहाँ चला है, निकलो यहाँ से। अभी फिलहाल इनको मारना पड़ेगा। एक तो मेरे, मेरे को धक्का दे के मेरी एक इधर आती है मेरे शलकर बॉक्स में पंगे लोगे तुम, इधर आओ। ओ नहीं नहीं नहीं, ज्यादा नहीं थूकने लग गया, इधर आइयो, निकल यहाँ से, तू भी निकल। भाई साहब मेरे कासल में घुस के मेरे से ही पंगे। बाकी एक सेकेंड, यहाँ पर ये इन्फिनिटी लगा हुआ। अच्छा यार मेरे को ना एक नॉर्मल एरो चाहिए होगा। बाकी ये लो भैया, बारिश भी यहाँ पर शुरू हो गई है। तो ये देखो गाइस, कुछ टीएनटी है, माइन कार्ट है, आइस है, दो लीवर है, दो लावा बकेट है। तो ये जो फार्म है ना गाइस, बहुत ज्यादा बड़ा बनने वाला है। जैसा कि मैंने बोला था अल्ट्रा जाइंट मैक्स, जितना भी कह लो उतना कम है। तो अभी मैं फिलहाल इन दोनों को तोड़ के कलेक्ट करता हूँ। अभी यहाँ पर बारिश होने लग गए, दोनों कलेक्ट हो गए ना, ठीक है। तो अभी एक काम करते हैं, पहले ना जल्दी से मेरे को एक एरो चाहिए होगा, अगर नहीं होगा तो मैं क्राफ्ट कर लूंगा। वैसे मेरे को एक एरो का ही जरूरत है। तो यहाँ पर टोटल छह एरो पड़े हुए हैं, तो जल्दी से मैं इनको ले लेता हूँ। अभी ना फिलहाल सबसे पहले ना चल के सो लेते हैं, उसके बाद उठ के गाइस यार मैं जाने वाला हूँ क्राफ्टिंग करने, क्योंकि यार अभी ना यहाँ पर बारिश हो गई है, वो भी थंडरस्टॉर्म वाली, तो सीधी सी बात है सोना पड़ेगा, वरना बिजली विजली भी गिर जाती है। तो अभी चुपचाप से अंदर चलते हैं। एक बार आपने देखा होगा कैसे मेरे आगे स्केलेटन खड़ा हुआ था और बिजली गिर गई। बाकी यार देखो, मैंने ना ट्रेडिंग करके एक विलेजर से, फार्मर से ये जितना भी खाना है ना सारा ले लिया एमरल्ड्स के बदले। और भाई सच्ची में इतनी तेज एचपी बढ़ती है ना, इससे मैं क्या बताऊं। तो भी एक प्यारी सी झपकी यहाँ पर मार लेते हैं आराम से। तो ओके गाइस यार, अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैं सोकर उठ चुका हूँ। खैर सुबह तो हो ही रही थी, अभी फिलहाल यहाँ पर बारिश भी रुक जाएगी। सामने क्रीपर है, इसको भगाना पड़ेगा, वरना ये मेरे कासल का ना नाश पीट देते हैं। इधर आओ इधर आओ यार, क्रीपर का कोई जुगाड़ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं हो सकता कि सब आ जाए मेरे कासल में, एक क्रीपर और एक फैंटम ना आए भाई, ये दिमाग खराब कर देते हैं। अब तो खैर फैंटम से उतना डर नहीं लगता, आर्मर इतने तगड़े भाई, ये लोग मार ही नहीं पाते, बट हाँ क्रीपर बहुत ज्यादा नुकसान करवा देते हैं। तो चलो यार अभी फिलहाल जो फार्म है उसको मैं बनाने वाला हूँ सीधा सामने की तरफ में। ये जगह मेरे हिसाब से ना थोड़ी बहुत बढ़िया रहेगी, क्योंकि ये जगह को ना मैंने अभी थोड़े टाइम पहले फ्लैट करा था। तो यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ कि अब मैं गाइस देखो जितने भी फार्म बनाऊंगा ना जाइंट फार्म्स, उनको लाइन से बनाऊंगा। जैसे अपना आयरन फार्म हो गया, ये अपना शुगर केन फार्म हो गया, इसी के पीछे मैं आज स्टोन फार्म बनाने वाला हूँ। तो ऐसी मैं लाइन से जितने भी फार्म होंगे ना सारे बनाते जाऊंगा, तो अपना पूरा का पूरा एकदम बढ़िया एरिया हो जाएगा। अभी ना फिलहाल एरिया तो ऑलमोस्ट पूरा फ्लैट है, थोड़ा सा ना और इसे फ्लैट कर देते हैं। यहाँ पर जितनी भी फालतू डर्ट है ना इन सभी को मैं तोड़ के यहाँ से हटाता हूँ और एरिया को एकदम बढ़िया कर देंगे। तो ओके गाइस यार, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, अभी ना फिलहाल मैंने इधर से काफी सारी डर्ट हटा के पूरे के पूरे एरिया को फ्लैट तो कर दिया है। बाकी यार बहुत से लोग ना मुझे कमेंट्स में कह रहे थे कि जो ड्रैगन एग होता है ना उसको हम लोग हैच कर सकते हैं, बट यार मैंने चेक करा था गूगल पे, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। तो गाइस आप लोग मेरे को बताना कि सच्ची में होता है या फिर कुछ नहीं होता। बट हाँ, गूगल तो बता रहा था कि ड्रैगन एग बस एक टाइप से ट्रॉफी होती है दिखाने के लिए कि हमने एंडर ड्रैगन को मार दिया है और उसका कोई यूज नहीं होता। बट हाँ, कुछ लोग कह रहे थे कि वो हैचिंग के काम आता है, तो पता नहीं यार, मैंने जो पढ़ा था मैं तो बस वो बता रहा हूँ। तो चलो अभी ना फिलहाल यहाँ पर जितनी भी डर्ट थी सारी हटा देता हूँ। मेरे हिसाब से इतना बहुत रहेगा, वरना अगर ये डर्ट ही हटाता रहेगा ना तो फिर फार्म तो बन गया, क्योंकि उसको बनाने में बहुत टाइम लगने वाला है। तो एक काम करते हैं, एकदम ना सेंटर में बनाएंगे। तो ये सेंटर लेना है, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा ना इसके हिसाब से थोड़ा थोड़ा पीछे चलता हूँ। तो यहाँ पर एकदम पीछे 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 आते जाता हूँ। मुझे ना थोड़ा सा गैप चाहिए, इतना गैप मेरे हिसाब से बहुत रहेगा। थोड़ा सा और पीछे चल लेते हैं, ठीक है, जहां पर एकदम बढ़िया सा गैप हो। तो यहाँ तक सही है, ओके, इतना भी कम है। जितना पीछे मैं मैक्स जा सकता हूँ ना उतना पीछे चले जाता हूँ, ये ज्यादा पीछे हो गया, ठीक है। तो भी ना गाइस यार देखो यहीं पर बनाते हैं, इतनी दूर मेरे हिसाब से सही रहेगा। तो यहाँ पर मैं एक सेंटर ब्लॉक पे तोड़ देता हूँ। अब गाइस देखो सबसे पहले ना मेरे को क्या करना है, ये जो जितने मेरे पास ये दो पीसेस है ना जिसके अंदर मैंने सारा सामान रखा हुआ है बनाने के लिए, इसको एक बारी मैं यहाँ पर रख देता हूँ। सबसे पहले इसके अंदर से ना मेरे को स्काफ फोल्डिंग चाहिए, तो स्काफ फोल्डिंग इसके अंदर मैंने सारी रखी थी। तो मेरे को ना सबसे पहले यहाँ पर टोटल छह स्काफ फोल्डिंग लगाने, तो एक ब्लॉक मैंने नीचे तोड़ा था इसलिए मैं सेवन लगाने वाला हूँ। तो वन टू ओ ओ ओ ऐसे नहीं लगेगी, रुक जाओ, इसको पहले तोड़ना ही पड़ेगा। यहाँ पर गाइस एक मैं डर्ट ब्लॉक वापस से प्लेस ही कर देता हूँ। तो नहीं, डर्ट की जगह ना कुछ और रख देते ताकि मेरे को पता रहे कि ये सेंटर ब्लॉक है। तो यहाँ पर स्मूथ स्टोन रख देते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये रखा स्मूथ स्टोन। अब मेरे को अंदाजा रहेगा कि हाँ भाई ये सेंटर ब्लॉक है, बस इसलिए मैंने इसे रखा है। तो one two three four five six, अब ये छह फ्लोर ऊपर जा चुकी है। जल्दी से हम लोग यहाँ पर चलते हैं ऊपर। इसके बाद ना गाइस यार मुझे यहीं पर एक ग्लास ब्लॉक प्लेस करना है, नीचे से लेकर आता हूँ। और ग्लास ना गाइस देख लो आप, मैंने कितने ज्यादा ले रखे हैं, तो इससे भी ज्यादा की हमें जरूरत पड़ने वाली है। तो पहले ना एक काम करता हूँ, जितने भी ग्लास ब्लॉक है ना सारे के सारे उठाकर अपने पास रख लेता हूँ। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना फिलहाल ढेर सारे ग्लास ब्लॉक जो है उठाकर मैंने अपनी इन्वेंट्री में रख दिए हैं। अभी जल्दी से हम लोग ऊपर चलते हैं। तो ग्लास ब्लॉक की ना गाइस बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है, वैसे कोई जरूरत नहीं है, ग्लास मैं इसलिए लगा रहा हूँ ताकि थोड़ी बहुत लुक अच्छी रहे। तो हमें एक ब्लॉक यहाँ पर लगाना है। अब इसके ना यहाँ पर मेरे को चारों तरफ, जैसे इसकी चार साइड है ना, तो चारों तरफ मेरे को छह छह ग्लास ब्लॉक और लगाने हैं ताकि ये थर्टीन बाय थर्टीन का एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो one two three four five and six. अब सेम टू सेम मेरे को इधर भी करना है बाकी तीन साइडों पर, थ्री फोर फाइव सिक्स। तो चलो गाइस यार फाइनली यहाँ पर मैंने चारों तरफ यहाँ पर छह छह ब्लॉक्स बना दिए है। तो मतलब कि अब ना मेरे को क्या करना है, ये जितना भी आप एरिया देख पा रहे हो ना, मेरे को बस इसे यहाँ पर पूरा का पूरा कंप्लीट करना है भर के। तो यहाँ पर बस मैं इस तरीके से ब्लॉक लगाता हूँ इस तरफ तक, और सेम टू सेम मेरे को बस ऐसे ही करते जाना है जब तक ये वो वाले कॉलम तक पहुंच नहीं जाता, मतलब कॉलम नहीं सॉरी रॉ तक। तो भी फटाफट से यहाँ पर लगाते हैं, और इधर भी मेरे को सेम टू सेम इसी तरीके से लगाना है। और फाइनली मैं उस वाले रॉ तक पहुंच चुका हूँ। और एक ग्लास मेरा, मेरे को ना सिल्क टच वाली पिकेक्स ले आनी चाहिए, उससे क्या होगा जो भी मैं ग्लास ब्लॉक तोड़ूंगा ना तो वो मेरा वेस्ट नहीं होगा। तो ये देखो यहाँ पर इतना प्लेटफॉर्म बन गया। अब सेम टू सेम मेरे को बाकी तीन साइडों पर भी यही चीज करनी है। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना फिलहाल इस पूरे 13 बाय 13 के प्लेटफॉर्म को मैंने बना लिया है। अब मुझे क्या करना है, जो स्क्वायर वाला है ना इसको तोड़ना है, बट हाँ उससे पहले ना गाइस यार एक बारी मेरे को नीचे जाना पड़ेगा। तो डबल जंप मार के मैं नीचे जाऊंगा क्योंकि मेरे पास इस टाइम पर इलाइट्रा है, तो मेरी एचपी नहीं जाएगी उससे। तो बस मेरे को यहाँ से कुछ फैंस लेने हैं और बाकी जो जो काम का आइटम है वो मैं सारा ले लेता हूँ। तो मेरे को ना यहाँ पर गाइस थोड़े बहुत दो वाटर बकेट्स भी चाहिए और डर्ट मेरे पास ऑलरेडी है। तो बस अभी मेरे को ना गाइस थोड़ा ऊपर जाने के लिए ना यहाँ पर स्काफ फोल्डिंग लगा लेनी चाहिए।
ताकि मेरे को बार बार ही जंप ना मारनी पड़े। तो ये इसके बगल वाला है, यहाँ पर मैं स्काफोल्डिंग प्लेस करता हूँ। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात ज़्यादा ऊंची चलेगी, चलो कोई नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, ऊंची भी चले जाए तो कोई नहीं है, सारी कलेक्ट हो जाएगी वापस। तो जंप मार के मैं वापस इधर आ गया हूँ। मेरे को ना गाइस इधर फेंस लगाना है और इसे खोल देना है। फेंस से क्या होता है, अगर हम कहीं पर भी पानी डालेंगे ना तो वो फेंस में चाहे इसके बगल में डाल दोगे इसके ऊपर नहीं आएगा, यानी कि जो ये वाला ब्लॉक है ना मेरे को सब तोड़ना है, तो पानी नीचे नहीं जाएगा, बस यहाँ यहाँ इसके चारों तरफ आएगा। तो अब पानी डालना है तो सीधी सी बात हमें और ग्लास की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि हमें अब इसकी बाउंड्री बनानी है। अब इसको मैं टेम्पररी ब्लॉक की तरह यूज करने वाला हूँ, तो इसको बस मैं यहाँ पर रख देता हूँ, इसके ऊपर ग्लास रखते हैं और इसको अब हटा देते हैं, इसका कोई भी यूज नहीं है, ठीक है। तो अभी बस मेरे को यहाँ पर ना, ओ तेरी भाई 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 नीचे गिर गया। अभी ना गाइस ये जितना भी प्लेटफॉर्म बनाया ना, मेरे को बस इसकी एक वॉल बनानी है चारों तरफ से कम, मतलब कि कवर करने के लिए, ताकि अगर मैं यहाँ पर पानी डालूँ तो पानी नीचे ना जाए, ठीक है। तो अभी जल्दी से यहाँ पर इसको पूरा एकदम जैसे मैं कर रहा हूँ सेम टू सेम इसे मेरे को पूरा कवर करना है। और वो देखो मैंने स्काफोल्डिंग कितने बढ़िया तरीके से लगाई थी, एकदम यहीं पर आकर अटैच हुई है, एकदम मस्त गैप दिया था। अभी जल्दी से इसे कंप्लीट करते हैं। तो ओके गाइस यार, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना फिलहाल पूरी की पूरी जो बाउंड्री वॉल थी वो भी मैंने यहाँ पर बना दिया है। अगर अब मैं इधर वाटर डालूंगा तो पानी कहीं पर भी नहीं जाने वाला। अब बस मेरे को यहाँ पर क्या करना है, हर कॉर्नर पे तीन तीन ब्लॉक और लगाने हैं, जैसे मैंने इधर रखाए हैं, तो सेम टू सेम इधर भी करना है। और बाकी भाई ग्लास कितनी जल्दी जल्दी खत्म हो रहा है, बट हाँ इसके बाद मुझे ज़्यादा ग्लास का यूज़ नहीं है, बस यहीं पर ज़्यादा यूज़ था। तो देख लो भाई अभी ना फिलहाल तीनों तरफ मैंने इसी टाइप से कर दिया है। अब मेरे को क्या करना है गाइस, एक बारी मेरे को नीचे और जाना पड़ेगा, अनलिमिटेड वाटर सोर्स बनाना है, पानी लेकर आना है ताकि यहाँ पर मैं पानी को भर पाऊँ। बट हाँ एक सेकंड, नहीं, नहीं, नहीं जाना पड़ेगा, नीचे जाना पड़ेगा, क्योंकि अनलिमिटेड वाटर सोर्स बनाने के लिए बकेट मेरे पास है। एक काम करता हूँ गाइस यार, इधर की तरफ में मैं यहाँ पर एक छोटा सा ना मतलब कि फोर बाय फोर का एक, एक सेकंड, वन टू थ्री फोर। तो चलो अभी फिलहाल यहाँ पर एक छोटा सा मैंने होल कर दिया स्क्वायर में। अभी फटाफट से यहाँ पर रखते हैं ये पानी, एक को मेरे को डालना है इस कॉर्नर में, दूसरे वाले को मेरे को डालना है इस कॉर्नर में, और ये अब बन गया अनलिमिटेड वाटर सोर्स। मैं जितना चाहूँ उतना पानी इसके अंदर से निकाल सकता हूँ। अभी जल्दी से मेरे को यहाँ पर जाना है ऊपर और इस पानी को बस डालते जाना है, मतलब जितना भी एरिया है ना, जितनी भी बाउंड्री है उन सभी पे, बट कॉर्नर पर पानी मेरे को डालना है ऊपर, ठीक है, कुछ इस टाइप से। सेम टू सेम मेरे को इस कॉर्नर पे भी करना है, चारों कॉर्नर पे ना मेरे को पानी ऊपर डालना है और बाकी जगहों पर ये नीचे नीचे वाले ब्लॉक्स पर। तो अभी जल्दी से गाइस यार पानी का जो काम है वो भी खत्म करते हैं। वो बाय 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 बाय, जब मैं कूद क्यों रहा हूँ यार, आराम से मेरे इतना ज्यादा खाना वेस्ट हो जाएगा ना अगर मैं ज्यादा हेल्थ कम करूंगा, और ऊपर से रात होने वाली है, और अगर रात होगी और मैं बार बार नीचे आऊंगा ना तो मॉब्स मेरा भूत बना देंगे, इसलिए जल्दी से ना रात होने से पहले पहले मैं काम खत्म करता हूँ। अभी फिलहाल यहाँ पर भी लगाते हैं इधर से पानी, और ओ ओ ओ इधर तो मैंने लगाया ही नहीं कॉर्नर, ठीक है ठीक है सॉरी। तो यहाँ पर वन टू थ्री ये लगा और इसको भी मैंने डाल दिया। अब चेक करता हूँ पहले कि पानी बराबर है कि नहीं, अगर पानी बराबर है तो सीधी सी बात है अपना स्क्वायर परफेक्ट है। तो बाकी वन टू थ्री वन टू थ्री। तो ओके गाइस यार, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना फिलहाल चारों कॉर्नर में मैंने वाटर बकेट डाल दिया और पानी भी एकदम बराबर फ्लो के साथ यहाँ तक पहुंच रहा है। बट आप लोग कह रहे होगे कि यार ये सेंटर तक तो आ नहीं रहा, तो उसके लिए जितने भी यहाँ पर आप लोग ब्लॉक्स देख पा रहे हो ना, इन सभी मेरे को पानी डाला के डालना पड़ेगा। और रात भी हो गई है, मॉब्स स्पॉन होना भी स्टार्ट होंगे और मैं मेरे को लग रहा है मैं खुद को ही मार लूंगा, इतनी जल्दबाजी कर रहा हूँ। अभी जल्दी से यहाँ पर इसे रख देता हूँ वाटर बकेट को फटाफट से। गाइस यार सारा काम खत्म करते हैं। और ये क्या हो गया अनलिमिटेड वाटर सोर्स, तो एक सेकेंड, अनलिमिटेड वाटर सोर्स अभी सूखा पड़ गया था पता नहीं कैसे, बट कोई नहीं, अभी जल्दी से ऊपर चलते हैं और सारा पानी डालते हैं। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो फाइनली चारों तरफ यहाँ पर मैंने वाटर बकेट डाल डाल के पानी का जो फ्लो है एकदम बढ़िया कर दिया। अब ये जो पानी है ना गाइस देखो यहाँ तक पहुंच रहा है बट सेंटर में नहीं जा रहा, तो अभी सेंटर वाला ब्लॉक भी मैंने इसीलिए पहले ही तोड़ दिया था। वैसे ब्लॉक यहाँ लगा, ओ ओ शिट, मैंने गलती से स्काफ फोल्डिंग तोड़ दी, बट उसकी कोई दिक्कत नहीं है, वो तो दो मिनट में लग जाएगी नीचे से आकर। बट हाँ उसकी इतनी जरूरत भी नहीं है, बस उसका इतना यूज था। अभी फिलहाल ये जो दो वाटर बकेट और है ना इसको भी यहाँ पर डाल देते हैं, बाद में अपने किसी भी काम नहीं आने वाली। बाकी इधर इतना ज़्यादा पानी डला हुआ है ना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी जल्दी से ना खाना खाकर अपनी एचपी में फुल करता हूँ और गाइस अभी आगे का काम कंटिन्यू करते हैं। तो अब मेरे को आगे क्या करना है, यहाँ पर जितनी भी स्काफ फोल्डिंग है ना इसको मेरे को एकदम सेंटर में लगाना है, ठीक है। तो एक मिनट रुक जाओ, पहले ये अपना एकदम सेंटर है, तो इधर मेरे को गाइस यार यहाँ पर ना पहले छह ऊपर ले जाने हैं, तो one two three four five six, तो अभी ये छह ऊपर जा चुकी है। अब बस मेरे को इसी को छह और आगे ले जाना है, तो one two three four five six, छह और आगे चली गई। मतलब कि ना बहुत सही चीज़ बनने वाली है, आप लोग बस देखते जाओ। अब मेरे को यहाँ पर क्या करना है, ग्लास ब्लॉक लेने हैं और इसको मेरे को ना यहाँ पर एकदम सेंटर में प्लेस करना है। इसी के ऊपर एक रखा, अब इसके ऊपर चढ़ के मेरे को इसके राइट में चार लगाने हैं और लेफ्ट में चार लगाने हैं, तो वन टू थ्री फोर, मतलब एक ना नाइन की मेरे को एक रॉ बनानी है, तो वन टू थ्री एंड फोर। तो चलो गाइस अभी फिलहाल यहाँ पर पूरे के पूरे नौ ब्लॉक्स लग चुके हैं। अब इसके बाद मेरे को क्या करना है, यहाँ पर मेरे को कुछ स्टोन्स लेकर आने थे जो कि मेरे नीचे ही रह गए हैं। एक काम करता हूँ, जो नीचे अपने शलकर बॉक्स है ना उसी को उठाकर ऊपर ले आता हूँ, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। बाकी तो अभी नीचे काफ़ी सारे मतलब कि मॉन्स्टर्स मेरा इंतजार कर रहे हैं। एक मिनट रुक जाओ, थोड़ा सोच समझ के जाऊँगा। एंडरमैन ही नजर आ रहा है फिलहाल तो, और एक ज़ॉम्बी भी है। रुक जा बेटा, तेरे को नीचे आने से पहले मैं मारूंगा। रुको रुको रुको, इधर आते। ओए क्रीपर नहीं नहीं नहीं, नहीं तुम तुम तो बिल्कुल तुम दूर रहो, पहले इसको भगाओ यहाँ से, और तू तो निकल बेटा। ओके ये मेरे ही चिपक गया, एक मिनट रुको, आजा बेटा आजा, निकल यहाँ से। ऊपर तो नहीं चढ़ जाएंगे गाइस, वैसे नहीं चढ़ पाएंगे स्काफोल्डिंग से ऊपर जहां तक मेरे को लगता है। अभी इनको मार के थोड़ी एक्सपी लेता हूँ ताकि अपना थोड़ा माल पानी भी रिपेयर हो जाए यार। तो अभी जल्दी से यहाँ पर सबको लिया, अब इनको मैं तोड़ लेता हूँ फटाफट से, एक दो, दोनों को थोड़ा कलेक्ट हो गया ना, चलो ठीक है। अब ऊपर चलते हैं, हम नीचे आने की हमें ज़्यादा जरूरत नहीं है, अभी जल्दी से ऊपर चलता हूँ। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैं भाग कर आ चुका हूँ सीधा ऊपर। अब मेरे को क्या करना है, ये जो मैं लेकर आया हूँ ना इसके अंदर मैंने ब्रिक्स कुछ रखे हुए थे, तो अभी जल्दी से ना इसको मैं यहाँ पर प्लेस कर देता हूँ। इसके अंदर से वाले मैंने ब्रिक्स ले लिए। अब मेरे को क्या करना है, इस वाले ब्रिक्स को ना गाइस यहाँ पर प्लेस करना है। तो one two three four five six seven eight nine, तो यानी अपनी परफेक्ट रॉ बनी थी, टोटल नाइन ब्रिक्स लगे हैं। अब मेरे को क्या करना है, इसके ऊपर गाइस सेवन पिस्टन्स लगाने हैं। तो पिस्टन ये रहे, पिस्टन को भी यहाँ पर रखते हैं और इसको ना मेरे को एक ब्लॉक छोड़ के लगाना है, ठीक है। तो वन टू थ्री, ओ तेरी भाई ये मैं कहाँ गया, रुको यहाँ पर पहले एक प्यारी सी जंप मारूंगा। तो गाइस यार अभी ना फिलहाल मैं बहुत ही बुरी तरह भिड़ा था, बट अभी ना मेरे को मरना नहीं है। नीचे काफी सारे मॉब्स मेरा इंतजार भी कर रहे हैं। तो फाइनली जैसे तैसे मैं जंप कर कर इस पानी में आकर गिरा हूँ, वरना अभी तो मेरी मौत पक्की थी। वैसे कोई दिक्कत नहीं होती, कासल अपना सामने ही है, सारा का सारा सामान मैं आकर कलेक्ट कर लेता, बट कोई नहीं, अभी फिलहाल मैं सेफ हूँ। जल्दी से ऊपर चलते हैं। वैसे जब से रॉकेट मिला है ना, मैंने यार चढ़ने वढ़ने की आदत ही छोड़ दी। कहीं पर भी ऊपर जाना होता है मैं सीधा रॉकेट यूज करता हूँ, और कई बार तो मैं मरते मरते बचा हूँ। तो अभी फिलहाल वो नहीं करना भाई। एक ये ब्लॉक गलत लगाने के चक्कर में मैं इतनी बुरी तरह नीचे गिरा था, बट अभी मेरे को नीचे नहीं गिरना है। जल्दी से मैं कंट्रोल दबा के ही सारा काम करने वाला हूँ। तो अभी जल्दी से यहाँ पर लगा दे, टोटल सेवन ब्लॉक्स गाइस ये लग गए। अब मेरे को क्या करना है, यहाँ पर ये जो डर्ट है ना इसे बीच में प्लेस करना है इस जगह को पूरा ब्लॉक करने के लिए। तो यहाँ पर अभी एक ग्लास मैं ऊपर रख लेता हूँ। तो यहाँ पर लगेगा एक ब्लॉक, दूसरा ब्लॉक लगेगा यहाँ पर, तीसरा ब्लॉक लगेगा यहाँ पर। अब सेम टू सेम मुझे उस साइड भी यही चीज़ करनी है। डर्ट लगाई पहले, अब इसको तीनों साइड से कवर, तो वन टू एंड थ्री। तो ये देखो गाइस ये पूरा एकदम प्रॉपर तीनों साइड से कवर हो चुका है। अभी जल्दी से इसे मैं तोड़कर यहाँ पर साइड करता हूँ और उस साइड भी मेरे को यही चीज़ करनी है, इसे तोड़कर यहाँ से साइड। अब यार देखो इतना करने के बाद ना समझ लो अपना जो एक फ्लोर है ना गाइस वो बन चुका है। अब इसी टाइप के ना हमें तीन फ्लोर और बनाने हैं। बेसिकली ये फ्लोर नहीं होंगे ना, ये स्टेप्स होंगे, क्योंकि ये एक के ऊपर एक नहीं बनेंगे, एक के ना आगे बनेंगे। जैसे सीढ़ियां नहीं होती एक के ऊपर एक होती है, बट थोड़ा सा आगे बढ़ गए स्टेप्स टाइप ये बनाने हैं मेरे को। तो जैसे मैंने पहले करा था सेम टू सेम वैसे ही करना है। ये जो ब्रिक्स है ना गाइस इसको मैं यहाँ पर रख लेता हूँ, अब इनकी बहुत ज़्यादा जरूरत है। तो कुछ इस टाइप से मेरे को ब्रिक्स लगाने हैं और इसकी मेरे को दो लेन बनानी है। रुक जाओ, जैसे एक लेन यहाँ पर बन गई है, सेम टू सेम इसी तरीके से मेरे को एक लेन यहाँ पर और बनानी है थोड़ी सी आगे करके। तो सेम टू सेम वैसे यहाँ पर मैं लेन बना देता हूँ। तो ये देखो यहाँ पर अपना इतना काम हो गया है। बाकी कुछ छोटी सी मेरे को ऐसा लग रहा है मैं मिस्टेक कर रहा हूँ, बट कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये जो पिस्टन्स है ना मेरे को बस ये याद रखना है कि हर फ्लोर पर सात होने चाहिए। तो one two three four five six, ये, ये गलत नहीं नहीं हाँ ठीक है सेवन। तो चलो एकदम बराबर है। अब जैसे मैंने पहले कवर करा था सेम टू सेम उसी तरीके से मेरे को यहाँ पर भी कवर करना है। एक डर्ट इधर, एक डर्ट इधर, एंड इसको यहाँ से, यार ये थोड़ा सा मैं कुछ गड़बड़ कर रहा हूँ। अच्छा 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 हाँ इधर मैंने एक ब्लॉक नहीं लगा रखा था, तो ये मैंने ब्लॉक लगा दिया। ये डर्ट यहाँ पर हटके यहाँ लगेगी, अब सही है। हाँ अब एकदम गाइस परफेक्ट है। तो यहाँ पर एक ब्लॉक लगा, दूसरा ब्लॉक यहाँ पर लगा, और ये ना गाइस अब देखो सेम टू सेम पीछे वाले की तरह बन चुका है। तो इधर वाला मैंने सही बनाया था, उधर वाला थोड़ा सा गलत बना दिया था। तो इधर भी ब्लॉक, इधर भी ब्लॉक, इधर भी ब्लॉक, और ये वाली जगह भी कवर हो चुकी है। अब जैसे मैंने इधर बनाया था सेम टू सेम वैसे मेरे को आगे भी बनाना है। और टोटल ये चार सीढ़ियां बनेगी, मतलब फोर स्टेप्स बनेंगे। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो फाइनली मैंने पूरे के पूरे चार फ्लोर बना दिए। बस ये लास्ट वाला फ्लोर रह गया है, तो भी जल्दी से यहाँ पर मैं इसको भी कंप्लीट कर देता हूँ, कोई बड़ी बात नहीं है। तो बस यहाँ पर एक ब्लॉक मेरे को और लगाना है और अपना जो काम है हो जाएगा। फटाफट से इसको मैं हटाता हूँ और यहाँ पर टोटल मेरे को थोड़े बहुत ब्रिक्स और रखने हैं और यहाँ पर एक ब्रिक कम पड़ने वाला है शायद से। ओके वैसे इसकी कोई जरूरत भी नहीं है, यहाँ पर मैं अभी डर्ट लगा देता हूँ टेम्परेरी, जब बाद में और ब्रिक्स उठाऊंगा तो उसको लगा दूंगा। इसको तोड़ते हैं, इसको तोड़ते हैं, और ये देखो गाइस अपना काम यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। और ये कितने ज्यादा बढ़िया लग रहे हैं, एकदम मस्त तरीके से बने हैं। बट हाँ यहाँ पर बस एक ब्रिक मेरे को याद रख के लगा देना है। तो गाइस यार ये जो आप खाली एरिया बीच में देख पा रहे हो ना, यहाँ पर वाटर आएगा। तो चलो यार अभी ना जल्दी से हम लोग वाटर भी लेकर आते हैं और थोड़ा बहुत रेड स्टोन डस्ट भी चाहिए, काफी सारे ग्लास भी चाहिए। तो ग्लास मेरे पास ऑलरेडी है, तो इसलिए ग्लास का काम ना गाइस सबसे पहले कर देते हैं। तो अब मेरे को क्या करना है, जितने भी पिस्टन्स मैंने रखे थे ना इन सभी को ना मेरे को ऊपर से ग्लास से कवर करना है। तो ये देखो यहाँ पर एक लगाना है, बस इसी तरीके से ना मेरे को इन सभी को कवर कर देना है। और इन ग्लास के ऊपर गाइस यार अब डलेगी रेड स्टोन डस्ट कनेक्शन के लिए, क्योंकि ये पूरा का पूरा ऑटोमेटिकली काम करने वाला है, इसमें मेरे को कुछ नहीं करना, बस एक लीवर मेरे को लगाना है जिससे मतलब एक बटन दबाना पड़ेगा और सीधा धड़ा धड़ स्टोन बनना शुरू हो जाएगा, वो भी एकदम आराम से किसी बिना दिक्कत के, और चेस्ट में भी आकर अपने आप ही स्टोर हो जाएगा। तो जल्दी से यहाँ पर मैं सारा काम करता हूँ। इधर भी मेरे को नीचे लगाना था और फाइनली यहाँ पर मैंने काफी सारे ग्लास भी लगा दिए हैं।
अभी गाइस मेरे को ना यहाँ से नीचे जाना है और नीचे जाने के लिए मेरे को पता है मैं बहुत ही बुरी तरह गिरने वाला हूँ, तो रुक जाओ पहले ना साइड से जाते हैं। अभी मेरे पास ना कुछ स्मूथ स्टोन भी है, तो मैं सोच रहा हूँ स्मूथ स्टोन का जो काम है ना वो भी पहले ही करके निपटा देते हैं। तो हाँ गाइस देखो मैं बताता हूँ हमें क्या करना है स्मूथ स्टोन से। तो हाँ गाइस अब मेरे को याद आया, पहले मेरे को यहाँ पर लगाना है एक नॉर्मल सा स्टोन, इसके बाद मेरे को यहाँ पर नीचे एक स्टोन लगाना है, उसके बाद एक स्टोन लगाना है। सेम टू सेम मेरे को इस तरफ भी करना है, एक नीचे, उसके बाद यहाँ पर दो, फिर से एक यहाँ पर आएगा मेरा नीचे, उसके बाद यहाँ पर आएंगे दो। तो ये हो चुका है एकदम परफेक्ट कनेक्शन। ये मतलब कनेक्शन नहीं हुआ है, ये एकदम परफेक्ट बेस बन गया है जिसके ऊपर मैं कनेक्शंस करने वाला हूँ। तो अभी जल्दी से हम लोग जो भी सामान चाहिए मैंने कनेक्शंस के लिए वो मैं लेकर आता हूँ। बाकी मैं नीचे कहाँ से जाऊंगा, चारों तरफ से तो मैंने पूरा का पूरा बंद कर डाला। तो यहाँ से ना गाइस मेरे को जंप मार के नीचे जाना पड़ेगा। नीचे पानी है तो मैं आराम से कूद सकता हूँ, कोई भी टेंशन की बात नहीं है। थोड़ा सा साइड होकर कूदेंगे और ये अपनी एचपी नहीं गई। बट अभी एक काम करता हूँ, पहले ना थोड़ा सा खाना खाकर अपना पेट भरते हैं। जगह तो काफी ज्यादा बढ़िया मैंने बना दिया है, बट ऊपर जाने के लिए ना थोड़ी बहुत स्टेयर्स भी बनानी है, मतलब स्टेयर्स नहीं, ये मेरे को रखने पड़ेंगे जितनी भी स्काफ फोल्डिंग है। और ये देखो मेरा शलकर बॉक्स भी खुलने का नाम नहीं ले रहा, रुक जाओ इसको ना तोड़ के कलेक्ट करता हूँ, थोड़ा सा यहाँ से हटा के इसे रखना पड़ेगा। ये आ गया शलकर बॉक्स, इसको रखते हैं हम लोग अभी यहाँ पर। और इसके अंदर से गाइस अभी हमें थोड़े बहुत रिपीटर चाहिए, बट मेरा ग्रे वाला शलकर, ओके तो ये रहा ग्रे वाला शलकर बॉक्स, इसके अंदर मैंने रखे हुए हैं रिपीटर्स। तो अभी जल्दी से इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ, इसके अंदर तो मेरा नहीं है। तो हाँ गाइस यार देखो इसके अंदर अपना सारा का सारा रेड स्टोन रिपीटर्स और ये रही अपनी रेड स्टोन डस्ट। तो ये दोनों चीज़ अपने अभी काम आने वाली है। और जो भी फालतू की चीज़ है ना उसको भी इसके अंदर स्टोर करवाते हैं, जिसका भी मेरे को बिल्कुल भी यूज़ नहीं है, जैसे ये ग्लास हो गया, ये सब, इनका भी कुछ भी यूज़ नहीं है। डर्ट कहाँ यूज़ होगा। तो चलो गाइस यार अभी ना फिलहाल जितना भी फालतू का सामान था वो मैंने सारा का सारा बाहर निकाल दिया। बट अभी ना मेरे को कोई मारने की कोशिश कर रहा है। भाई कौन है भाई, कहाँ से मार, ओ तेरी भाई मार तो ये नीचे से ही रहा है, रुक जाओ इसकी ऐसी की तैसी, दोनों परेशान हो रखे हैं मेरे ऊपर फूटने के लिए। निकलो यहाँ से। क्रीपर के तो मैंने भर दिया, बाकी स्केलेटन के भी मैंने बहुत बुरी तरह मारा है। अच्छा हुआ कि मैंने पहले खाना खा के अपना पेट भर लिया था, वरना तो मेरी एचपी इतनी लो कर देते कि मैं मर भी सकता था। अभी ना फिलहाल इन दोनों को ना मैं तोड़ के कलेक्ट करता हूँ। अभी ऊपर जाने का ना एक बढ़िया सा मेरे को रास्ता बनाना पड़ेगा। ओ तेरी, अबे दो मिनट रुक जाओ भाई, बनाने तो एक सेकंड, कहाँ से मार रहा है यार ये, रुक जाओ, ये रहा नीचे ही है, निकल यहाँ से, यहाँ से तो जाएगा ही नहीं यार, अड़ रहा है इसमें। थोड़ा सा ना नीचे जाके ना इसके ऐसा भरूंगा ना अभी मैं, रुक जाओ, हल्का सा मेरे को दिख जाएगी, रहा पड़ेगी सीधा सर पे बेचारे के, क्या ही मरा है। जल्दी से खाना खाता हूँ भाई, मेरे को नहीं लगता ये लोग मेरे को बनाने दे। देख रहे हो कैसे पूरा 90 डिग्री मार रहे हैं तीर मेरे को। ओके तो थोड़ी सी मैं स्काफ फोल्डिंग यहाँ पर लेता हूँ, बाकी स्काफ फोल्डिंग भी काफी ज्यादा कम हो चुकी है, बट कोई नहीं, अभी उतनी जरूरत भी नहीं है। एक लगाते हैं इसके आगे, तो ये जगह मेरे हिसाब से परफेक्ट रहेगी ऊपर जाने के लिए। इसको अब तोड़ता हूँ, मेरे को यहाँ पर एक ब्लॉक प्लेस करना पड़ेगा। अच्छा ऊपर के लिए लगानी हो तो ऐसे लगेगी क्या, नहीं। तो हाँ गाइस यार ऊपर की तरफ में जाने के लिए ना पहले मेरे को यहाँ पर एक डर्ट लगानी है, उसके बाद यहाँ पर मैं लगाता हूँ स्काफ फोल्डिंग। शायद से अब ये परफेक्टली ऊपर जाएगी। ओके वन टू थ्री फोर, इतनी बहुत है वैसे। जल्दी से इसके ऊपर चढ़ने की कोशिश करते हैं और फाइनली हम लोग ऊपर आ चुके हैं। तो भी ना गाइस देखो जितना भी लेना है इसके अंदर पानी भी डालते हैं, उससे पहले लेकिन हम लोग कर देते हैं कनेक्शंस, ठीक है। कनेक्शन करने के लिए मुझे कुछ नहीं करना, ये जितने भी रिपीटर्स हैं ना गाइस इनको यहाँ पर प्लेस करना है लाइन वाइज इधर फेस करके। तो एक रखा, उसके बाद मेरे को नीचे आके रखना है दूसरा, तीसरा, चौथा। अब इसके बाद मेरे को यहाँ पर लगानी है रेड स्टोन डस्ट। तो one two three four five six seven eight, हाँ तो इतनी लगेगी क्योंकि नाइन का गैप था। अभी जल्दी से ना गाइस यार पूरे के पूरे में रेड स्टोन डस्ट मैं लगा देता हूँ जितने भी हमने ग्लास रखे थे इन पिस्टन्स के ऊपर। तो चारों फ्लोर पर हमें सेम टू चारों फ्लोर पर नहीं चारों स्टेप्स पर हमें यही काम करना है। तो यहाँ पर भी रख दिया। अभी जल्दी से इसके ऊपर वाले पे भी मैं रख देता हूँ। और गाइस इसके बाद ना भी बहुत ज़्यादा तगड़े कनेक्शन होने वाले हैं जो कि बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करेंगे आपको। तो अभी फटाफट से यहाँ पर जितना भी कनेक्शन था सारा एकदम मैंने परफेक्ट कर दिया है। अभी आगे काम है, पहले हमें यहाँ पर वाटर डालना है। तो वाटर डालने के लिए ना गाइस यहाँ पर मैं ऊपर की तरफ में ना एक अनलिमिटेड वाटर सोर्स बना लेता हूँ टेम्परेरी, बाद में मैं इसको हटा दूंगा, ठीक है। तो अनलिमिटेड वाटर सोर्स बनाने के लिए मुझे क्या करना है, यहाँ पर ना थोड़ा सा गैप देके एक मिनट रुक जाओ, यहाँ पर एक प्लेस करता हूँ मैं, यहाँ पर डर्ट नीचे दो यहाँ पर। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो चारों तरफ से मैंने पूरा कंप्लीट कर दिया। अभी जल्दी से ना यहीं पर मैं अनलिमिटेड वाटर सोर्स बना लेता हूँ। ऊपर मैंने इसलिए बना लिया ताकि मेरे को बार बार यार इतना ज्यादा उतर के नीचे ना जाना पड़े। तो अभी जल्दी से यहाँ पर मैं वाटर उठाता हूँ और फटाफट से ना ये पता नहीं यार क्या हो जाता, मुझे पता था ये होगा, तो पानी सेंटर से ही लेना चाहिए, ठीक है। तो भी गाइस जल्दी से ना हम लोग यहाँ पर वाटर डालते हैं, पहले इधर से डालना है, फिर सेम टू सेम मेरे को इसी तरीके से एक बारी इधर से भी डाल देना है। तो अभी चारों जो लाइन्स है ना उसको मेरे को पूरा भरना है। तो यहाँ से उठाता हूँ पानी, दोबारा से उठाता हूँ और खाली नहीं होना चाहिए भाई, पता नहीं क्या हो जाता है कभी कभार अनलिमिटेड वाटर सोर्स को। तो यहाँ पर डाला और इधर भी डालना। तो ऐसे जल्दी से हम लोग चारों फ्लोर पे करते हैं। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो फाइनली मैंने चारों फ्लोर पर जो है वाटर डाल के पूरी की पूरी जितनी भी लेंस थी उन सभी को पानी से भर दिया है। अब जो आगे का काम है ना गाइस वो बहुत ज्यादा खतरनाक कनेक्शन वाला है, बट उससे पहले ना इसको मैं यहीं पर बने रहने देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, बाद में क्या पता हमें पानी की जरूरत पड़ सकती है। और फिलहाल के लिए मैं अपनी बकेट्स भी भर लेता हूँ ताकि अगर पानी की जरूरत पड़े तो कोई भी दिक्कत ना आए। अभी इन बकेट्स को रखते हैं ऊपर। अब जो आगे का काम है ना गाइस वो बहुत ज्यादा खतरनाक है। तो उसके लिए मैं सबसे पहले ना कुछ ग्लासेस चाहिए और ये जो जगह आप देख पा रहे हो ना गाइस मेरे को ना यहाँ से पहले आठ ब्लॉक आगे जाना है, फिर आठ ब्लॉक मेरे को राइट जाना है, ठीक है। तो भी फटाफट से यहाँ पर मैं लगाता हूँ आठ ब्लॉक राइट नहीं, सॉरी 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 आठ ब्लॉक आगे जाना है, आठ ब्लॉक लेफ्ट, क्योंकि जो अपना ये जगह है वो लेफ्ट साइड में है, ठीक है। तो ये जगह जिस साइड पर होगी मैं उस साइड जाना है। तो one two three four five six seven and eight, अब इसके बाद नाइन, मतलब सिक्सटीन जाएंगे टोटल ब्लॉक्स, टेन एंड सिक्सटीन। तो देख लो गाइस यार फाइनली हम लोग सेंटर तक पहुंच चुके हैं, सेंटर के शायद से राइट वाले में, ठीक है। तो ये एकदम परफेक्ट कनेक्शन है। अब इसके बाद गाइस यार हमें ना यहाँ पर एक बढ़िया सा सिस्टम बनाना है। तो गाइस यार देखो अब जो आगे का काम है ना वो थोड़ा बहुत कंफ्यूजन वाला है, बट मैं इसे इस तरीके से करूंगा ना कि आपको एकदम सिंपल लगेगा। तो आठ ब्लॉक आगे और आठ ब्लॉक लेफ्ट आने के बाद हमें क्या करना है, एक ब्लॉक ना इसके थोड़ा सा राइट में लगाना है बस। अब इसके बाद ना गाइस हमें स्टिकी पिस्टन्स की जरूरत पड़ने वाली है और जितने भी रिपीटर्स हैं उसका काम है। तो भी सबसे पहले यहाँ पर से जितने भी स्टिकी पिस्टन्स हैं वो मैं बाहर निकाल लेता हूँ और बाकी मेरे को एक लीवर भी चाहिए तो ये भी ले लेता हूँ। मैंने दो लीवर इसलिए लेके थे कि अगर कल को कोई गलत लग जाए या फिर नीचे गिर जाए तो मुझे दोबारा नीचे जाना जाना पड़े। तो बस यहाँ पर आना है और इधर लगाना है मेरे को स्टिकी पिस्टन, उसका फेस बस ऊपर की तरफ में होना चाहिए कुछ इस टाइप से। अब इसके ऊपर मेरे को लगा देना, कोई भी आप स्टोन लगा सकते हो, स्टोन ब्रिक्स जो भी हो। तो ये मैंने इसे लगाया थोड़ा सा ना बाकी से डिफरेंट लगे देखने में। अब इसके बाद ना मुझे गाइस यार यहाँ पर ना पूरा का पूरा एक टाइप से ना स्क्वायर बनाना है, बीच में बस होल रहना चाहिए, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने ब्लॉक लगा दिया, इधर भी ब्लॉक लगाना है, सेम टू सेम इसके आगे भी ब्लॉक लगाना है और इसको यहाँ से गाइस अब मेरे को पूरा कवर कर देना है, ठीक है। तो चलो भाई अभी फिलहाल ये अपना इतना काम तो एकदम परफेक्ट कंप्लीट हो चुका है। अब जितने भी रिपीटर्स हैं ना गाइस मेरे को उसे लगाना है। तो पहला रिपीटर रहेगा अपना इधर, दूसरा रहेगा इधर रहेगा, तीसरा रहेगा इधर और चौथा रहेगा इधर, ठीक है। अब इन रिपीटर्स के अंदर क्या करना है हमें, जो पहला वाला है इसके अंदर टोटल चार टिक लगेंगे, ठीक है। एक ये हो गया, दूसरे वाले में जाएंगे तीन, बाकी तीनों में चार, ठीक है। अब ये चारों लग गए। अब यहाँ पर मेरे को एक और लगा देना है। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, जो ये वाली जगह है ना, यहाँ पर मेरे को एक और स्मूथ स्टोन लगाना है और उसके बाद यहाँ पर मेरे को दोबारा से लगाना है स्टिकी पिस्टन। तो अभी जल्दी से वाला स्टिकी पिस्टन को लेते हैं और यहाँ पर रखते हैं। बस ध्यान रखना है कि इसका फेस ऊपर की तरफ में रहे। अभी जल्दी से गाइस इसके ऊपर एक और स्मूथ स्टोन प्लेस करते हैं। तो ये मैं इसे ऊपर क्यों रख कर आ जाता हूँ यार, तो चलो अभी जल्दी से इसे निकाला, यहाँ पर रखा। अब बाकी यहाँ पर जो है एक और ये वाला ब्लॉक आएगा और इसके बीच में आएगा गाइस कुछ इस टाइप से कनेक्शन, ठीक है। मतलब कनेक्शन से मेरा मतलब रिपीटर आएंगे, तो उसे यहाँ पर रखना है और उसके अंदर भी हमें चार यहाँ पर क्लिक्स कर देने हैं। और उसके बाद यहाँ पर अपना दोबारा से जैसे मैंने पहले बनाया था सेम टू सेम वैसे ही बनेगा। और इधर एक और पिस्टन लगेगा जिसका फेस रहेगा कुछ इस डायरेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पर इसका फेस, ओ नहीं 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 भाई, रॉकेट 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 रॉकेट, ओ इलाइट्रा ने बचा लिया, वाह। अभी वरना बहुत ज्यादा एचपी जाती। तो फिर दोबारा से ऊपर चलते हैं, छोटी मोटी मिस्टेक अपनी चलती रहती है यार, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं वापस से यहाँ पर ऊपर आ चुका हूँ। और गाइस मैंने ना एक छोटी सी मिस्टेक कर दी थी कि ये वाला जो रिपीटर है ना गाइस, ये ऐसे में नहीं लगेगा, ये थोड़ा सा ऐसे में लगेगा। मतलब अगर इतनी सी भी मिस्टेक आपसे हो गई ना तो थोड़ा बहुत काम खराब हो सकता है। और उसके बाद मेरे को यहाँ पर चार क्लिक्स कर देना है। तो ये देखो अभी एकदम परफेक्ट हो चुका है। अब मेरे को क्या करना है, ये वाला जो ब्लॉक है ना, ये मैंने थोड़ा सा गलत लगा दिया था, इसकी कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पर हमें लगाना है एक ब्लॉक, उसके बाद नीचे जाएगा एक ब्लॉक जिसके बीच में हम रखेंगे रेड स्टोन और इसके पीछे लग जाएगा इस अपना लीवर, ठीक है। अब इस लीवर को एकदम प्रॉपरली मैं लगाता हूँ कि ये नीचे वीचे ना गिरे, एकदम आराम से मैंने इसे रख दिया है। तो चलो इसे एक बार चलो, ओ ओ ओ काम कर रहा है, काम कर रहा है गाइस, ये देखो अभी फिलहाल देखो कैसे काम करने लग गया अपना, वो ऊपर आया, वो ऊपर आया, ये देखो अभी ऐसे ही चलते रहेगा, ठीक है, ऑटोमेटिकली, मुझे कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो फिलहाल इसको यहाँ पर मैं सबको ऑफ कर देता हूँ। तो अपना कनेक्शन एकदम परफेक्ट हो चुका है। अब करते हैं आगे का काम। अब वैसे कोई ज्यादा मुश्किल काम बचा नहीं है, जितना भी मुश्किल काम था वो सारा का सारा हम कर चुके हैं। बट हाँ, अभी जो चीज मैंने लेफ्ट साइड में बनाई है ना, सेम टू सेम यही चीज मेरे को राइट साइड में बनानी है। और दूसरी बार में तो मैं एकदम फुल स्पीड में बनाने वाला हूँ, मेरे को ज्यादा टाइम अब नहीं लगेगा क्योंकि मैं एक बार बनाकर पूरा हाथ एकदम पूरा प्रैक्टिस हो चुकी है। अभी जल्दी से नीचे चलते हैं। ये जितनी भी स्काफ फोल्डिंग है ना गाइस, ये मैं तोड़ दूंगा, बट अभी नहीं, अभी मेरे पास जो बाकी है वो लेनी है। और एक सेकंड, मेरा शलकर बॉक्स तो ऊपर ही रह गया भाई, उसके अंदर मेरा सारा सामान है भाई, इसके बिना तो कुछ नहीं हो पाएगा। अभी जल्दी से इसे मैं तोड़ता हूँ यहाँ पर आराम से और एक कलेक्ट कर लिया। बाकी दोनों है ना मेरे पास, चलो ठीक है, अभी दोनों चीजें मेरे पास हैं। जल्दी से यहाँ पर मैं मार देता हूँ एक प्यारी सी जंप इलाइट्रा से और ये पानी में लगाई डुबकी। अभी जल्दी से गाइस इस साइड का भी काम स्टार्ट करते हैं। ये रहा अपना सेंटर एंड इस वाले ब्लॉक को मैं सेंटर मान लेता हूँ, मान नहीं लेता हूँ, ये है सेंटर। अभी यहाँ पर मेरे को लगाने है स्काफ फोल्डिंग, टोटल छह लगाने हैं इधर। जैसे गाइस उधर बनाया था ना सेम टू सेम, कुछ भी चेंज नहीं करना, बस हाँ मिरर्ड होना चाहिए, मतलब कि ये नहीं जैसे उसका राइट में जा रहा है ना सेम टू सेम इसका भी उस तरफ ही जाएगा। तो one two three four five six. तो अभी चलते हैं ऊपर और वैसे ही बनाते हैं। तो चलो गाइस यार फाइनली यहाँ पर मैंने दूसरी साइड पर भी सेम टू सेम वही जो स्टेप्स थे वो सारे के सारे बना लिए हैं। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो कितने ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं। बट हाँ अभी इसके अंदर वाटर डालना बाकी है। अभी फिलहाल वाटर डालने के लिए मैं बार बार ही नीचे तो नहीं जाऊंगा, इसलिए मैं एक काम करता हूँ गाइस यार, यहाँ पर ना मैं वहां तक पहुंचने का एक छोटा सा रास्ता बना लेता हूँ इस स्काफ फोल्डिंग के थ्रू। तो ये ना गाइस सच्ची में बहुत ज़्यादा काम आती है। तो जब भी आप इस टाइप से मतलब हवा हवा में क्राफ्टिंग कर रहे हो ना, तो भाई इससे बढ़िया कुछ चीज़ ही नहीं है, मेरे को तो ऐसा लगता है। तो यहाँ पर एक लगाते हैं, बाकी अब मेरे को इसके आगे आगे लगानी है। अब बस मैं वहां तक एकदम आराम से जाऊंगा। अब ओ ओ ओ एक सेकंड एक सेकंड, ये ना नीचे कैसे गिर गई भाई, एक मिनट रुक जाओ। ओए एक सेकेंड, ये नीचे कैसे जा रही है? अच्छा इसकी कोई लिमिट रेंज होती है क्या? रुक जाओ, कोई नहीं, यहाँ से आगे ले आते हैं यार। नहीं, मेरे को थोड़ी सी डर्ट लगानी पड़ेगी, पता नहीं यार मैं खुद इस टाइप से पहली बार यूज़ कर रहा हूँ इसे। अभी फिलहाल इसे कलेक्ट करते हैं। अब जितना भी पानी है ना गाइस सारा वहाँ पर लेकर चलते हैं। और ये देखो मैं पानी मेरे पास थोड़ा बहुत पड़ा हुआ था, बट कोई नहीं, अभी ये काम ही आने वाला है। इसको यहाँ पर डालो, इसको यहाँ पर डालो। बट हाँ गाइस अभी कनेक्शंस भी तो रह रहे हैं, अभी सब कुछ करना है भाई। मेरे को लग रहा था मैंने बना लिया है, बट कोई नहीं, जल्दी से करते हैं, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है इसके अंदर। पानी डालना है, फिर उसके बाद यहाँ पर रिपीटर्स लगाने हैं, रेड स्टोन लगाना है, ग्लास लगाने हैं इनके ऊपर, बस फिर अपना काम हो जाओ भाई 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 आराम से। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने सभी पिस्टन्स को ग्लास से कवर कर दिया। अब जल्दी से ना यहाँ पर इस तरीके से मेरे को बस ये कनेक्शंस करने हैं, एक के ऊपर एक। यहाँ पर एक लगा दिया, लास्ट वाले पर भी एक लगा दिया, बस। इसके बाद यहाँ पर जितना भी रेड स्टोन डस्ट है वो सारा का सारा मेरे को यहाँ पर लगाना है। बाकी मेरे को लग रहा है कि इसकी कमी पड़ने वाली है और मुझे अपने कासल जाना पड़ेगा दोबारा से इसको लेने के लिए। और पता नहीं मैं कभी कभार ना जल्दबाजी में इसी के अंदर आकर गिर जा रहा हूँ। फटाफट से इसे यहाँ पर कंप्लीट करते हैं। और बाकी हाँ यार मेरे को दोबारा जाना पड़ेगा, दस और बचा, दो तीन मेरे को और चाहिए, बस पूरा वापस जाना पड़ेगा एक चक्कर लगाने। चलो कोई नहीं, इसी बहाने देख लेंगे कि आखिरकार जो मैंने बनाया वो देखने में लग कैसा रहा है। तो चलो भी जल्दी से ना गाइस यहाँ पर एक बार जंप मारते हैं, थोड़ा सा दूर चल के यहाँ पर एक बार नजर डालते हैं। ओ भाई साहब ये तो काफी ज्यादा बढ़िया लगेगा जब ये पूरा बन जाएगा। ये देखो अभी इसके अंदर थोड़ा बहुत गाइस काम और बाकी है, ये मत सोचना कि आधे से ज्यादा कंप्लीट, हाँ वैसे आधे से ज्यादा कंप्लीट हो गया है। अभी इसकी लुक ना उतनी ज्यादा अच्छी नहीं लग रही होगी, जब ये सारी की सारी स्काफ फोल्डिंग हट जाएगी ना इसकी गाइस अभी कोई जरूरत नहीं है। ये मैंने इसलिए लगा रखा है ताकि जब मेरे को बार बार नीचे उतर ऊपर ना, मतलब कि नीचे ऊपर उतरना होता है तो उसके काम आता है ये। तो अभी फिलहाल जितने भी ज़ोंबी हैं इनको मैं मार इसलिए रहा हूँ, वैसे ना भी मारूं चलेगा, बट अभी सीन क्या है, मेरे को सारी एक्सपी चाहिए भाई। आखिरकार अपना सामान जो रिपेयर हो जाता है इससे। बाकी भी फिलहाल ये भी आ जाता है जल्दी मारे यहाँ से। ओके निकल यहाँ से भाई, ये सही है, कभी कभार जलते जलते आते हैं ना। ओ ओ ओ तेरी ऐसे कैसे, रुक जा, निकल यहाँ से, तू तो गया और तू भी निकल यहाँ से, पीछे से कौन आ रहा है, तू भी निकल। चलो गाइस अभी फिलहाल यहाँ पर क्लच मार दिया भाई तुम्हारे भाई ने। अभी जल्दी से कलेक्ट कर रहा हूँ, फटाफट से चलते हैं अपने कासल में और थोड़ा सा रेड स्टोन डस्ट लेकर आते हैं, उसको भी लगाकर दूसरी साइड अपनी कंप्लीट हो जाएगी बस। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने हर चेस्ट से थोड़ा बहुत कलेक्ट कर लिया। अभी जल्दी से हम लोग चलते हैं सीधा वापस से अपने फार्म पे, उसको जो अधूरा छोड़कर आए हैं फटाफट से कंप्लीट करते हैं। और ये देखो क्या ही प्यारी जंप लगाकर यहाँ पर मैं पहुंच चुका था, बट रह गया। तो गाइस यार देखो अभी ना फिलहाल जैसे तैसे हिम्मत करके यहाँ पर मैंने एक प्यारी सी जंप मारी है सीधा अपने फार्म तक पहुंचने के लिए। और फाइनली यहाँ पर मैं अब जाकर सेफ लैंडिंग कर रहा हूँ। मतलब मैं एक बार में नहीं आया, मैं दो तीन बार भिड़ा था। तो अभी फिलहाल थोड़ा बहुत खाना खाकर अपनी एचपी बढ़ा लिया है। अभी जल्दी से दोबारा खाना खाते हैं। भाई ये कितना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है यार कभी कभार से मतलब कि उड़ाना। तो अभी जितनी भी रेड स्टोन डस्ट लेकर आया हूं उसे यहाँ पर लगाते हैं। अब इसके बाद ना गाइस जैसे मैंने उस तरफ में कनेक्शन करे थे इस तरफ मेरे को दोबारा करने की जरूरत नहीं है, बस जो ग्लास है ना मेरे को वो चाहिए और वो भी मेरे पास काफी सारे पड़े हैं। तो अभी जल्दी से इन ग्लास को मैं यहाँ पर लेता हूँ और फटाफट से ना गाइस इसको लगाकर आगे की तरफ चलता हूँ। आठ ब्लॉक आगे और सात ब्लॉक राइट, मतलब उधर की तरफ से आठ लगा दे तो इधर की तरफ से सीधी ज़्यादा सात लगेंगे, क्योंकि वो जो ब्लॉक है वो सेंटर का है। तो जल्दी से यहाँ पर लगाते हैं। मैंने काउंट नहीं करी ये कितने हो गए, बट कोई नहीं, यहाँ पर दोबारा से ट्राई कर लेता, अगर गलत होंगे तो ठीक है। वैसे जहाँ तक मेरे को लग रहा है मैंने सही लगाए हैं और ये अटैच हो जाएंगे उससे जाकर। तो जल्दी से इसे लेकर चलते हैं, हो गए तो अच्छी बात है, वरना ये अपने सारे ग्लास वेस्ट जाएंगे। तो चलो ठीक है, फाइनली ये अटैच हो चुके हैं और ये हो गया अपना सेंटर। अब मेरे को क्या करना है गाइस यार, पहले यहाँ पर लगाना है एक ग्लास, एक गैप देके एक ग्लास इधर, फिर दूसरा गैप देके एक ग्लास इधर। तो ठीक है, अभी इतना हो चुका है। अब इसके बाद में ना गाइस यार मुझे यहाँ पर लगाना है रिपीटर्स और रेड स्टोन। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं लगा देता हूँ रिपीटर, और यहाँ पर गाइस यार मेरे को इसके अंदर एक टिक करना है बस। उसके बाद ये जितने भी रेड स्टोन है ना, ये सारा का सारा मैं यहाँ पर लगाने वाला हूँ, इधर से लेकर इधर तक। तो यहाँ पर ये रेड स्टोन लग गया। अब इस रेड स्टोन के ना कॉर्नर पर मेरे को लगाने हैं स्टिकी पिस्टन्स, जिनका फेस मेरी तरफ होना चाहिए, ठीक है। तो एकदम कॉर्नर पर लगाने के लिए ऐसे टच करूँ, ओ ओ ओ ये कहाँ लग गया, रुक जाओ यार, इसको तोड़ना पड़ेगा, नीचे ना चले जाए प्लीज। ओके, तो सारा कलेक्ट हो गया। रुक जाओ भाई, ऐसे लगाना ना थोड़ा बहुत डिफिकल्ट होता है, वैसे मुश्किल कुछ नहीं होता, अपने ऊपर डिपेंड करता है। वैसे मैंने इस तरीके से ना लगाने की प्रैक्टिस नहीं करी है, तो एक बारी मैं साइड में लगाता हूँ, कंट्रोल दबा के शायद से लग जाता है उस तरीके से, बट कोई नहीं। अभी जल्दी से मैं यहाँ पर लगाता हूँ, इसका फेस रहेगा मेरी तरफ, और सेम टू सेम मेरे को भी उस तरफ भी लगाना है। और ये जो नीचे डर्ट लगाई है ना गाइस, ये मैं साथ के साथ हटा दूंगा, ठीक है। तो ये मेरे को लगाना है इधर, और इसके ऊपर लगेगा स्टिकी पिस्टन मेरी तरफ फेस। अब यहाँ पर मेरे को एक लगा देना है इसके ऊपर स्मूथ स्टोन इसके फ्रंट में, ठीक है। अभी जो नीचे वाली डर्ट है इसे मैं हटा देता हूँ, ये इस तरीके से मैंने हटा दी, बाकी इधर नहीं लगेगा वाला स्मूथ स्टोन, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो डर्ट है ना गाइस वो लगेगी इधर, इसके आगे लगेगा अपना एक ग्लास। एक सेकंड रुक जाओ, ये रहा ग्लास। ये छोटे मोटे काम होते हैं गाइस, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं इस चीज, इस टाइप की चीज़ें बनाने के लिए। ऑटोमेटिक जितनी भी चीज़ें बनती है ना उसके अंदर रेड स्टोन और ये रिपीटर्स, इन सबका बहुत ज़्यादा यूज होता है और इनके कनेक्शंस करने पड़ते हैं। तो इसके ऊपर लगाते हैं डस्ट। अब ये जो ग्लास ब्लॉक है ना, मुझे इसे जिगजैग टाइप से ना थोड़ा सा ऊपर ले जाना है। तो पहले मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर ना ये रख के इसके अंदर से कुछ स्काफोल्डिंग निकाल लेता हूँ, ताकि मैं ना अच्छे से थोड़ा ऊपर जाके इसे क्राफ्ट कर पाऊँ। तो यहाँ पर मैं एक रख देता हूँ, एक दो तीन, थोड़ा सा ऊपर जाने के लिए बस इसे मैं यूज़ कर रहा हूँ। अब एक थोड़ी सी आगे लगाता हूँ, ठीक है। यहाँ से एकदम मैं बढ़िया तरीके से इसे बना पाऊंगा। तो गाइस यार एक बारी ना मैं दोबारा से ट्राई करता हूँ। पहले ना मैंने थोड़ा सा गलत लगा दिया था, थोड़ी वो ऊंची हो गई थी, जिस वजह से मैं वहां पर कुछ भी लगा नहीं पा रहा था। अभी फिलहाल डिस्टेंस कम है तो आराम से इधर डर्ट में लगा दूंगा। अब इसके ऊपर मेरे को लगाना है ग्लास। अब सेम टू सेम इसी तरीके से मेरे को इसके ऊपर भी डर्ट लगानी है, बट वो लग नहीं पाएगी। एक मिनट यार रुक जाओ, क्राउच करके एकदम। तो ओके गाइस यार, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, कुछ इस टाइप से ना जिगजैग टाइप के हमें शेप बनानी है, और जो बाकी मैंने फालतू की डर्ट लगाई है ना, इन सभी को यहाँ से मैं हटा देता हूँ। तो ये देखो कुछ इस टाइप की यहाँ पर इसकी शक्ल सी हो जाएगी। अब यहाँ पर जितना भी है ना, मेरे को यहाँ पर इस तरीके से ये जो रेड स्टोन डस्ट है ना, इसे लगाना है, ताकि जितना भी कनेक्शन है ये सारा आपस में कनेक्ट हो जाए। अब इसके बाद ना मुझे इसके ऊपर जाकर ना इसके आगे के आठ बिल्डिंग ब्लॉक्स बनाने हैं। तो यहाँ पर मैं थोड़े से ये लगा देता हूँ ताकि मैं यहाँ तक पहुंच जाऊँ। अब ये मैंने ले लिए, ये जितने भी यहाँ पर मैं स्मूथ स्टोन्स लाया था, तो one two three four five six and seven eight. तो ये एट इसलिए लगाने हैं ताकि यहाँ पर मैं सीधा सेंटर तक पहुंच जाऊं। बाकी मेरे को थोड़ा सा ना डिस्टेंस कम लग रहा है, ये जहां तक मुझे लग रहा है सेंटर होना चाहिए, बट ये सेंटर नहीं लग रहा है। एक मिनट में दोबारा से काउंट करता हूँ, one two three four five six seven eight. तो गाइस यार अब देखो मेरे को ना इधर पहुंचना है, तो वहां पर जाने के लिए दो मैं इधर लगाऊंगा ये अपनी स्काफोल्डिंग्स, उसके बाद जंप मार के आता हूं इधर। और यहां पर गाइस अभी ना मेरे को आठ ब्लॉक्स लगाने हैं स्मूथ स्टोन के, तो one two three four five six seven eight, ठीक है। अब यहाँ पर ये लग गया। अब इसके बाद लगेंगे रिपीटर्स कनेक्शन के लिए। तो बाकी रिपीटर्स की एक चीज़ याद रखनी है कि जो पहला वाला है उसके अंदर अपने जाएंगे तीन टिक, तो वन टू थ्री, और जो बाकी है उसके अंदर नहीं, नहीं इसके अंदर मैं शायद से गलत कर दिया, हाँ इसके अंदर इतने जाएंगे दो, और इसके अंदर मतलब इसे ना थ्री होते हैं, कहने को दो टिक होते हैं बट इसे थ्री बोला जाता है। बाकी सब में पूरे चार चार जाएंगे, ठीक है। जैसे इसमें भी पूरे चार, मतलब पूरा एंड तक इसे टच कराना है, जैसे बाकी करा रहा हूँ मैं, लाइन वाइज क्यों नहीं कर रहा हूँ। तो चलो ठीक है, इतना काम अपना यहाँ पर हो गया। बस एक बारी मैं कंफर्म कर लेता हूँ कि हाँ ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, और जो ये वाला है इसके अंदर हमारा बस एक का ये गैप रहेगा। तो गाइस देखो बिना फिलहाल मेरे को यहाँ पर चार ग्लास ऊपर और लगाने हैं। पहले मैंने लगाए थे जिगजैग में, जैसे कि ये रहा पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। अब मेरे को लगाना है पहला एक लेफ्ट जाएगा, उसके बाद सारे के सारे राइट में जाएंगे सीढ़ियों की तरह। तो पहला कैसे लगेगा, यहाँ पर रेड स्टोन लगा हुआ है तो कंट्रोल करके अगर मैं अ, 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 गलती कर दी, गलती कर दी, यहाँ पर लगा दूंगा तो ये ऑटोमेटिकली ऊपर ही लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक लग गया अपना ग्लास। वैसे आपको ढंग से दिख नहीं रहा होगा, थोड़ा डार्क शेड में है और रात भी हो रही है तो इसलिए बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा। तो कोई नहीं, दिन होने का इंतजार करते हैं, बट उसके लिए हम छुट्टी नहीं मारेंगे, काम अपना चलता रहेगा। जैसे कि वहां लगाया था सेम टू सेम यहाँ, अब ये ऊपर जा चुका है। अब ऊपर की तरफ का बनाने के लिए पहले तो मेरे को यहाँ पर ये तोड़ना पड़ेगा ताकि मैं अपना जो स्काफ फोल्डिंग है इसे ऊपर ले जा पाऊँ। ऊपर का काम करने के लिए थोड़ा सा एक, एक, एक सेकेंड, एक सेकेंड, यहाँ से अच्छे से दिखेगा नहीं तो यहाँ पर ये वाली भी तोड़ता हूँ। इधर लगाते हैं गाइस डर्ट, एक और दो, इसको हटाया। अब यहाँ पर लगाते हैं स्काफ फोल्डिंग, ठीक है। तो चलो अभी जल्दी से हम लोग चलते हैं ऊपर, और इस साइड पर गाइस मेरे को एक और लगानी पड़ेगी थोड़ा सा आगे जाने के लिए। जो काम है ना भाई, ये बिना स्काफ फोल्डिंग के काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। तो ये मैंने एक लगाया, इसको हटाया, यहाँ पर लगेगी डर्ट, इसके ऊपर भी सेम टू सेम मेरे को ऐसे ही लगा देना है। अब जितना भी रेड स्टोन है ना गाइस वो सारा का सारा यहाँ पर लगेगा, जैसे मैंने नीचे की तरफ में लगाया था। तो यहाँ से लगाते हुए आते हैं, देखो सारा का सारा ना ऑटोमेटिकली कनेक्ट होता हुआ जा रहा है यहाँ तक। तो अभी जल्दी से एक और मेरे को यहाँ पर ऊपर ले जानी तो है, बट जंप मार के चल लेता हूँ यहाँ पर बस। अब यहाँ पर लगाते हैं रेड स्टोन। इसके बाद आगे गाइस अभी ना तीन ग्लास और लगेंगे, तो वन टू थ्री। तो गाइज अभी ना फिलहाल आगे का काम करने के लिए पहले ना मुझे नीचे से कुछ सामान लेकर आना पड़ेगा। जो डेड कोरल होती है गाइज वो मैं कलेक्ट करके लाया था, तो अभी जल्दी से ना आगे चलकर उसे उठाते हैं इसके अंदर से। तो ये पड़ी वो, तो अभी जल्दी से एक इसको ले लेते हैं। बाकी अभी लावा की भी जरूरत है बट अभी नहीं, और ये जितना भी सामान है सारा का सारा भी बाद में यूज होगा। बट हाँ अभी मेरे को ये चाहिए, स्लाइम ब्लॉक हो गए, अपने पास जो वॉल्स है वो ले ली, फेंस मेरे पास ऑलरेडी पड़े थे। बट हाँ इन चार चीज़ की जरूरत थी, और एक मेरे को टीएनटी भी चाहिए। बाकी भी सब कुछ यहाँ पर मैंने ले, ले लिया है जिस जिस चीज़ का भी काम पड़ने वाला है। अभी मेन ये चार चीज़ें हैं जिसे मेरे को यूज़ करना है। डर्ट भी अभी काम आएगी, ये थोड़े बहुत मैं रख लेता हूँ ऊपर जाने के लिए, लीवर का भी यूज़ नहीं है। तो चलो भाई जल्दी से हम लोग यहाँ पर वापस से ऊपर चलते हैं। और जगह यही थी ना भाई, ढंग से नजर भी नहीं आ रही भाई मैं कहाँ से आया था। बट हाँ जहाँ तक मुझे याद है यही थी। अभी मैं नीचे गिरते गिरते बचाऊँ। जल्दी से यहाँ पर थोड़ा सा और लगाते हैं। गाइस ये जितनी भी मैं लगा रहा हूँ ना ये बाद में सारी तोड़ दूंगा, इतनी ज़्यादा लुक खराब हो रही है ना मैं इससे क्या बताऊँ। बट कोई नहीं, इसको भी आगे लेकर चलते हैं। एक यहाँ लगेगी, बस यहाँ तक मैंने इसे पहुँचा दिया। जल्दी से यहाँ पर चढ़ते हैं इसके ऊपर और फटाफट से यहाँ पर चलते हैं हम लोग यहाँ से ऊपर और ऊपर जाने गाइस अभी। बट हाँ एक सेकेंड, ऊपर जाने से पहले ना गाइस एक सेकेंड, इसके आगे की तरफ में भी मेरे को एक यहाँ पर छोटा सा काम करना पड़ेगा, तो वो है ये काम की। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल आगे जाने के लिए ना यहाँ पर मैंने डर्ट लगा दिया है। ये जहां तक हमने ये लाइन बनाई थी ना, इसके ऊपर गाइस मेरे को यहाँ पर एक डर्ट लगानी है, इसके ऊपर एक फेंस लगाना है, फेंस के ऊपर एक और फेंस लगाना है, कंट्रोल दबा के लगेगा, और ऊपर वाले फेंस को मेरे को खोल देना है। और इसके लेफ्ट में गाइस यार मेरे को एक वॉल लगा देना है, ठीक है। कुछ इस टाइप से यहाँ पर मैं एक वॉल लगा देता हूँ यहाँ पर। ओ, ओ एक सेकेंड, ये लग क्यों नहीं रहा? अच्छा हाँ गाइज ये जो ये वाली वॉल है ना ये नहीं लगेगी, तो मुझे ना कॉबल स्टोन की वॉल बनाकर लानी पड़ेगी, वही यहाँ पर लगने वाली है। तो चलो अभी जल्दी से इसे यहाँ रखते हैं। कॉबल स्टोन की वॉल, वैसे मेरे पास कॉबल स्टोन है नहीं, वरना मैं यहीं से बना लेता। जल्दी से एक प्यारी सी जंप मारता हूँ और फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं अपने कासल में। और ओ ओ ओ भाई पीछे बहुत सारे मॉन्स्टर है, रुक जाओ अभी फिलहाल सबसे पहले इनको मारना पड़ेगा, अपनी एक्सपी भी बढ़ेगी, इनको मारना बहुत ज़्यादा जरूरी रहता है, साथ के साथ बाकी काम भी होते हैं। ओ भाई मैंने क्रीपर को इतनी दूर से मार दिया और ये स्पाइडर, ओ ये भी गई। एंडरमैन, एंडरमैन के नहीं मारना भाई, लगना नहीं चाहिए उसके बस, ठीक है। तो चलो अभी फिलहाल यहाँ पर ये पड़ा कॉबल स्टोन। तो चलो गाइस अभी ना जल्दी से यहाँ पर मैं वॉल बना लेता हूँ, मेरे को इतनी ज़्यादा वॉल की जरूरत नहीं है, बट हाँ कोई नहीं, अभी मैंने टोटल छह कलेक्ट कर लिया। जल्दी से हम लोग जंप मार के वापस चलते हैं। थोड़ा सा ना मेरे को प्रैक्टिस हो गया कि कितना हमें रॉकेट यूज़ करना है अपने वहाँ तक पहुँचने के लिए। और ये देखना मेरी एकदम परफेक्ट लैंडिंग होगी, और ये बात बिना एचपी गए एकदम परफेक्ट लैंडिंग। अभी बस मैं थोड़ा सा गलत उतर गया, मेरे को आगे वाले पे जाना था, बट कोई नहीं। अभी जल्दी से हम लोग यहाँ से भी जा ही सकते हैं, वहाँ पर पूरा एक आपस में कनेक्ट कर दिया भाई सारा। अभी मेरे को यहाँ पर ऊपर जाना है, कहाँ पर दिक्कत आई थी? हाँ वहाँ पर वॉल अटैच नहीं हो रही थी, तो जल्दी से यहाँ पर चलते हैं ऊपर। और मेरे को यहाँ से गाइज वहाँ तक कैसे पहुँचूंगा, रुक जाओ यहाँ पर इस डर्ट को यहाँ तक लेकर आता हूँ। ये सारी हटाने में ना हालत खराब होने वाली है, मैं इस तरीके से लगा रहा हूँ बस। अभी इसके लेफ्ट में लगाना है वॉल, ओके। तो ये देखो कॉबल स्टोन का वॉल एक ही बार में लग गया और वो नहीं लग रहा था। अब इसके ऊपर गाइज मेरे को रखना है यहाँ पर टी एन टी, तो कुछ इस टाइप, ना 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 इधर नहीं रखना, शिट यार, इसको हटाऊंगा तो इधर उधर ना चले जाए। इसको आराम से लेता हूँ मैं। ओह वाह आ गया मेरे पास। ऊपर चलते हैं वापस से, मेरे को रखना है इसे इस वाले फेंस के ऊपर, ठीक है। अभी ये एकदम परफेक्ट रखा है मैंने। और अभी ना मेरे को इन बाकी दो साइड से ना इसे कवर करना पड़ेगा। यहाँ पर ग्लास लगाना है मेरे को इसके राइट साइड में भी और इसके लेफ्ट साइड में भी। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा और आगे चलता हूँ ग्लास लगाने के लिए। यहाँ तक मैं पहुंच गया हूँ, बस एक ग्लास मेरे को लगाना है इस तरफ में। और ये कभी रात हो रही है, बारिश हो रही है, भाई ढंग से काम करने दोगे या नहीं करने दोगे? तो चलो अभी दो ग्लास यहाँ पर मैंने इधर लगा दिया है। और अब जो यार ये देखो रात होते ही ना जो ब्लैक वाले ग्लास हैं इनकी शेड ही ऐसी होती है कि दिखना ही बंद हो जाते हैं ढंग से। बट कोई नहीं, यहाँ पर मैं पूरी कोशिश करूंगा इसे एकदम बढ़िया तरीके से बनाने की। जंप मार के चलते हैं यहाँ पर। और हाँ ये एकदम अभी परफेक्ट बन चुका है। तो गाइस यार देखो बिना फिलहाल यहाँ पर मैं नीचे से होकर दोबारा ऊपर आया हूँ, क्योंकि जो डेड कोरल फैन है ना इसको मैं लाना भूल गया था। तो अभी ना फिलहाल इसकी भी काफी ज्यादा जरूरत है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले एक ब्लॉक मैं इधर रख देता हूँ। ये जो मतलब कि स्लाइम ब्लॉक है ना, मेरे को कुछ इसे इस टाइप से लगा देना है। अब इतना करने के बाद गाइस मेरे को पहले ना थोड़ा सा क्लोज, वैसे जरूरत नहीं है इसके ऊपर गाइस मेरे को पहले ये वाली वॉल लगानी है। अब इसके आगे ये जो फैन है ना ये मेरे को कुछ इस टाइप से लगा देना है, ठीक है। एकदम स्लाइम ब्लॉक के साथ ही रहना चाहिए। और ये देखो स्लाइम ब्लॉक के ऊपर मैं कैसे जंप मार रहा हूँ स्प्रिंग की तरह, तो काफी ज्यादा बढ़िया है ये। बट अभी पहले मजाक नहीं भाई, मजाक नहीं, जल्दी से काम खत्म करना है यार। ऊपर चलते हैं इसके और अभी बाकी स्लाइम ब्लॉक लगाते हैं। तो कुछ इस टाइप से इसको लगाने के बाद मेरे को यहाँ पर इसके ऊपर रखने हैं स्लाइम ब्लॉक। अब इसके बाद ना गाइस यार मेरे को यहाँ पर ना एक पिस्टन लगाना है जिसका फेस उस साइड पर होना चाहिए। तो मुझे ना जंप मार के उधर जाना पड़ेगा और वो स्टिकी पिस्टन है। बाकी यार यहाँ पर ना मेरा जो ओके, तो मेरे को भी गाइस थोड़ा बहुत ना नीचे उतर कर जाना पड़ेगा, क्योंकि उसके अंदर से मेरे को एक माइन कार्ट लानी है और डिटेक्टर रेल भी लानी है। तो डिटेक्टर रेल इसके अंदर नहीं है। जो मेरा दूसरा वाला था वो मैंने कहाँ पर रख दिया गाइस, एक मिनट रुक जाओ, इसके अंदर सच्ची में नहीं है डिटेक्टर रेल, नहीं है भाई, रुक जाओ रुक जाओ गाइस। जो मेरा ग्रे वाला शलकर बॉक्स था मेरे को याद नहीं आ रहा उसको मैंने लास्ट टाइम कहाँ पर रखा था। तो चलो गाइस यार फाइनली वो मेरे को यहाँ पर नजर आ गया। तो अभी जल्दी से इसके अंदर से मैं डिटेक्टर रेल ले लेता हूँ और बाकी भी मेरे को किसी भी चीज़ की जरूरत नहीं है। अभी जल्दी से ना गाइस यार यहाँ पर ऊपर चलते हैं फटाफट से। तो अभी ना गाइस जंप मार के पहले मैं इस साइड पर आ जाता हूँ, यहाँ से ज़्यादा देखने में आसानी रहेगी और मैं आराम से काम भी कर पाऊंगा। तो पहला ब्लॉक लगेगा अपना इस साइड पर और उसके बाद जो अपना स्टिकी पिस्टन है ना गाइस वो सामने की तरफ में होगा और वॉल के ऊपर तो मैं वैसे भी चढ़ नहीं पाऊंगा, तो प्लीज लग जाइए। अरे शिट यार, चलो कोई नहीं, इसके ऊपर एक लगा देते हैं, वो वाला मैं तोड़ के साइड कर देता हूँ। यहाँ से आराम से जाता हूँ और ये वाले को तोड़ के हटा देते हैं, गिरा देते हैं और लो भाई पानी में चला गया। चलो कोई नहीं, उसे बाद में अपना देख लेंगे। अब स्टिकी पिस्टन रखने के बाद यहाँ पर मेरे को इसके आगे एक और स्लाइम बॉल रखनी है और इस जगह पर मेरे को रखना है ये डिटेक्टर रेल और इस डिटेक्टर रेल के ऊपर रखनी है मेरे को ये वाली माइन कार्ट। तो चलो गाइस फाइनली यहाँ पर अपना जो ड्यूपर है वो कंप्लीट हो चुका है। अभी फिलहाल जितने भी फालतू के ब्लॉक्स हैं ना इसको मैं हटा सकता हूँ, इससे कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाकी तो एक ही बार में हटाऊंगा यार अभी फिलहाल जितना भी, क्योंकि कुछ ऐसा भी हो सकता है कि कोई छोटी मोटी गलती रह जाए तो मुझे दोबारा से यहाँ पर काम करने आना पड़े, तो मेरे को दोबारा से बनाना ना पड़े। अभी फिलहाल पूरी हर जगह की सीढ़ियां लगी हुई है, जैसे कंस्ट्रक्शन नहीं होती उसमें बड़ी बड़ी सीढ़ियां लगती है, तो कुछ ऐसा ही सीन है। बाकी बारिश ना बंद होने का नाम ले रही, तीन दिन हो गए मुझे सोए हुए, बट अभी तक फैंटम आया ही नहीं है, पता नहीं क्या सीन है, बट कोई नहीं, अभी जल्दी से ऊपर चलते हैं और आगे काम कंटिन्यू करते हैं। तो गाइस यार देखो बिना फिलहाल मुझे नहीं पता है बारिश कब रुकने वाली है। एक काम करता हूँ जल्दी से ना मैं सीधा अपने कासल में चल के एक बारी सो जाता हूँ, नेक्स्ट डे आकर हम लोग आगे का काम कंटिन्यू करेंगे। तो जिस तरीके से मैं जा रहा हूँ ना सीधा लग रहा है भिड़ूंगा और मरूंगा। ओ भाई बच गया बच गया बच गया, सही टाइम पर मैं आ गया। अभी जल्दी से हम लोग अंदर चलते हैं, फटाफट से गहरी नींद मार लेते हैं। बट सोने से पहले थोड़ी सी अपनी एचपी भी बढ़ा लूंगा भाई, अभी सच्ची में काफी ज्यादा कम मेरी हेल्थ हो रखी है, बट हाँ कोई नहीं, अभी सो जाते हैं, सुबह उठ के खाएंगे। बाकी यहाँ पर आसपास मॉन्स्टर है यार, ये मॉन्स्टर ने अलग दिमाग खराब कर रखा है। रुक जाओ, अभी मेरे को आवाज भी नहीं आ रही है किसी मॉन्स्टर की। प्लीज यार तेरी ऐसी की तैसी बेड ही तोड़ूंगा मैं। यहाँ पर इस बेड को ना कहीं और लेकर चलते हैं, थोड़ा दूर रख के सोते हैं। अभी जल्दी से सुबह करके भाई मेरे को सोना है, अभी भाड़ में जाए मॉन्स्टर मॉन्स्टर, अभी जल्दी से यहाँ पर मैं सो जाता हूँ फटाफट से। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर सुबह हो चुकी है और मैं सोकर उठ चुका हूँ। फटाफट से हम लोग खाना खाते हैं। अभी जल्दी से चलते हैं अपने काम को कंटिन्यू करने। अभी क्योंकि अपने पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है और इतना ज़्यादा बड़ा ये स्टोन का फार्म है ना, बस ये जो है ना मेरे को खुश कर दे, मतलब कि एक ही बार में इसके अंदर इतना स्टोन मिलना चाहिए ना जो मेरी उम्मीद से बाहर हो, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मेहनत लग गई है भैया इसको बनाने में। ओ वाओ, इतनी ज़्यादा मेहनत से मैं यहाँ तक पहुँचा और थोड़ा सा निशाना गलत हो गया तो टीपीपी करना पड़ेगा इससे पहले। और आराम से अब होगी प्यारी वाली लैंडिंग। ओके ओके, यहाँ पर आराम से फुल जंप मारते हुए लैंडिंग हो चुकी है। यहाँ उतरते हैं। चलो गाइस अभी मेरे को क्या करना है, जो लास्ट टाइम ये जो जगह मैंने बनाई थी ना, जो अपना ग्लास का ब्रिज था जिसके ऊपर मैंने काफ़ी सारे ये लगा रखे थे रिपीटर्स, उसको मेरे को आगे कंटिन्यू करना है। तो एक मिनट रुक जाओ, इसको भी हटा देता हूँ, ये सारे कलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अभी इसको भी पहले मेरे को तोड़ना पड़ेगा। चल भाई तू भी आ। अब क्या करना है गाइस, यहाँ पर मेरे को रेड स्टोन लगाना है पहले तो। तो ये लिया मैंने रेड स्टोन, अब ले लिया सारे के सारे रिपीटर्स। अब इसको लगाना है यहाँ पर रेड स्टोन, उसके आगे रखना है रिपीटर, जिसके अंदर गाइस यार बस एक टिक करना है, उसके आगे रिपीटर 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 रिपीटर, और इन सभी के अंदर टोटल चार चार टिक जाएंगे। मतलब ये जो आप डॉट देख पा रहे हो ना पूरा पीछे तक आएगा, मतलब ये जो आप इसको क्या कहेंगे लीवर टाइप कुछ कह सकते हैं इसे, यहाँ तक आएगा। और यहाँ पर एक लगेगा नॉर्मल रेड स्टोन, उसके बाद फिर से लगेंगे रिपीटर, और इन सब में भी पूरे पूरे चार चार जाएंगे, ठीक है। तो one two three four one, ओ, ओ, एक सेकंड, 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4, इसको मैं गाइस सामने तक कनेक्ट करना है सेम टू सेम, ठीक है। तो एक इधर भी 1 2 3 4, एक इधर भी 1 2 3 4, एक इधर भी 1 2 3 4। चलो, चलो गाइस फाइनली यहाँ पर जो अपना काम है वो कंप्लीट हो चुका है। बाकी इधर एक रेड स्टोन डस्ट मिस था, बट कोई नहीं, अभी फिलहाल मैंने इसे ठीक कर दिया है। और फाइनली यार अपना इतना काम कंप्लीट हो चुका है भाई। सच्ची में ये ना इतना ज़्यादा बड़ा बन रहा है ना भाई, खतरनाक है सच्ची में बहुत ज़्यादा। बाकी यार अभी ना फिलहाल मैंने एक इधर मिस्टेक कर दी। ओके तो ये देखो यहाँ पर वो वाले जो मतलब ब्रिक्स थे ना वो मैंने नहीं लगाए हैं, बट कोई नहीं, अभी फिलहाल वो काम नहीं। वही मैं सोचूं कि यार मेरे ये इतने सारे बच कैसे गए। तो चलो अभी फिलहाल यहाँ पर जल्दी से मैं ये वाला काम भी कंप्लीट करता हूँ। तो मुझे उसके लिए गाइस क्या करना है, यहाँ पर ओ भाई सीधा नीचे याद रहा, मैं वो पता था। अभी जल्दी से वापस ऊपर चलते हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने इन सभी चीज़ को एकदम सही तरीके से रख दिया। अभी जल्दी से हम लोग यहाँ पर चलते हैं ऊपर इसको लगाकर। बाकी तो यार यहाँ पर देखो एकदम परफेक्टली मैंने कनेक्शन कर दिया है। अब जो आगे का काम है गाइस वो बस अब थोड़ा सा बचा है। मतलब कि आप लोग सोच रहे हो कि इतनी देर से बोले जा रहा है थोड़ा सा काम है, थोड़ा सा काम है, लेकिन काम जो है खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो चलो अभी फिलहाल यहाँ पर इसे साइड करो। लीवर का भी, भी थोड़ा बहुत क्या पता यूज़ पड़ सकता है। तो बाकी अभी जो सबसे ज़्यादा यूज़ है वो ग्लासेस का है। तो जितने भी ग्लास है मैं यहाँ पर सारे उठा लेता हूँ, इधर रख लेता हूँ, बाकी इधर रखते हैं। तो चलो अभी फिलहाल मेरे को क्या करना है, यहाँ पर जो इसका सेंटर वाला ब्लॉक है ना, एक मिनट पहले मैं मेजर कर लूँ, 1 2 3 4 5, तो ये शायद से मेरे हिसाब से सेंटर होगा, नहीं 4 वाला सेंटर होगा, ठीक है। तो ये शायद से सेंटर ब्लॉक है, एक बार मैं मेजर कर लेता हूँ। तो मान लो यहाँ पर पिस्टन है तो 1 2 3 ये सेंटर हो गया, 1 2 3। तो ये अगर सेंटर वाला है तो ब्लॉक इसके ऊपर आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से हटाकर ब्लॉक हम लोग रखते हैं इसके ऊपर। तो अब जो है ये मेरे हिसाब से एकदम परफेक्ट सेंटर है। ओ ओ ओ मैं यहाँ पर गिर गया। तो अभी जितनी भी लेन है ना, जितने भी स्टेप्स हैं, उन सभी के सेंटर वाले ब्लॉक के ऊपर मेरे को इस टाइप से ग्लास लगाना है। तो ये एक लग गया इसके ऊपर। तो ओके गाइस यार जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, अभी ना फिलहाल मिडल में मैंने दो ब्लॉक्स लगा दिए हैं। बस अभी मेरे को यहाँ पर एक दो मतलब कि दो ब्लॉक्स और लगाने हैं। बट इसके ऊपर ना गाइस मेरे को पहले यहाँ पर ना एक लगाना पड़ेगा और ये वाला तोड़ना है। मतलब कि पहले ये स्टेप वाइज से, बट अभी ये वाला जो है बराबर हो गया है। अभी क्यों करा है वो भी आपको पता चल जाएगा, बट पहले मेरे को ऊपर जाना पड़ेगा। और ये जो पानी है ना मेरे को बाद में डालना चाहिए था, इसको जब से डाला है ना ऊपर नीचे जाने में परेशानी हो गया है। अब तो सबसे पहले यहाँ पर ना ये वाले जो मतलब कि जितने भी ग्लास हैं इसको लगाकर पहले जगह को पूरा कवर करता हूँ। मैंने स्टार्टिंग में इसे कवर नहीं करा था। अब इतना करने के बाद गाइज मेरे को ना यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर जाना है, एक ना टनल बनानी है, इसके अंदर ना गाइज लावा जाएगा। पहले यहाँ पर ऊपर आकर यहाँ पर एक ब्लॉक लगाते हैं, बस अभी ये एकदम परफेक्ट हो चुका है। मुझे ना इसके आगे यहाँ पर एक ब्लॉक, ओ ओ ओ गलत गलत गलत, यहाँ पर ऐसे करके लगाऊंगा तो शायद नहीं यार ये कहाँ जा रहा है। ओके तो यहाँ पर मैं लगाता हूँ और अभी मेरे को यहाँ पर बनानी है एक टाइप से टनल। तो एक राइट जाएगा, फिर एक लेफ्ट जाएगा और एक पीछे दो पीछे, ठीक है। अभी ये कुछ इसी तरीके से आगे चलते जाएगा। अभी मेरे को यहाँ पर भी ऐसे ही करना है, तो यहाँ पर एक लगा, फिर दोबारा से एक राइट, ओ ओ गलत लग गया वाला, एक राइट में जाएगा, ये वाला तोड़ा, और फिर एक जगह लेफ्ट में, फिर ये दोनों पीछे आएंगे यहाँ पर। अभी फिर से आगे चलते हैं, यहाँ पर भी मेरे को इसी तरीके से इसको लगाना है। एक राइट, ये राइट में क्यों नहीं लगता यार, एक बारी में पहले ऊपर लगता है उसके बाद फिर राइट लगता है। चलो कोई नहीं, ठीक है। अभी जल्दी से यहाँ पर एक लगाता हूँ, चलो ये भी ओके है। अभी यहाँ पर भी मेरे को सेम टू सेम वही चीज़ करनी है, बट ऐसा जरूरी नहीं है। इसको अगर मैं यहाँ पर लगा के ऐसे कवर, नहीं नहीं यहाँ पर ये पीस नहीं लगेगा, डर्ट लगेगी शायद से, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं डर्ट लगाकर इसको ऐसे कवर कर दूँ तो ये एकदम प्रॉपर कवर हो जाएगा, ठीक है गाइस। अभी इतना काम अपना हो चुका है। अब मेरे को गाइस यार क्या करना है ना कि ये जो जितना भी एरिया है, मतलब कि जहाँ पर ये वाटर है ना, इस एरिया पे कुछ नहीं लगाना, ये डर्ट लगानी है। इसको मैं तोड़ता हूँ, जैसे कि यहाँ पर मैंने लगाई है डर्ट, सेम टू सेम उसी तरीके से यहाँ भी डर्ट, क्योंकि अब जो लावा है ना गाइस वो इसी के अंदर से जाने वाला है। जैसे ही मैं डर्ट हटाऊंगा वैसे ही सारा लावा जाएगा नीचे पानी में, पानी से बनेगा नॉर्मल अपना स्टोन, और स्टोन फिर टूटेगा इन पिस्टन से। तो काफी ज्यादा बढ़िया ये होने वाला है। अभी इतना काम मैंने कर दिया, टनल भी अपनी बन चुकी है, अभी इन्हें कवर करते हैं। अभी ना जल्दी से एक बारी मैं पहले लावा डाल के टेस्ट कर लेता हूँ कि ये सही से काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा। तो ये जो मेरा येलो वाला है ये मैंने अपने पास ही रखा हुआ था इसलिए, तो इसको खोलते हैं। इसके अंदर अपनी दोनों लावा बकेट्स है, इन दोनों को यहाँ पर रखते हैं। इसका अपना स्लाइम का काम हो गया, इसको यहाँ रख देते हैं। अभी जल्दी से ना गाइस यार यहाँ पर मैं डालता हूँ लावा, और अब देखना ये किस तरीके से नीचे जाने वाला है। तो यहाँ पर ना भी कहीं पर भी नीचे नहीं जाएगा, पहले एक बार मैं कंफर्म कर लेता हूँ, मैं थोड़ा दूर हो जाता हूँ इससे, पता लगा ये मेरे को ही लपेट ले भाई। ओके एकदम परफेक्ट गया ये आगे वाले पे। ओके तो ये बिल्कुल एकदम परफेक्ट गया है। अभी यहाँ पर ये थोड़ा बहुत राइट जा रहा था, इसको मैं सोच रहा हूँ कवर कर दूं, ये उधर नहीं जाना चाहिए किसी भी कीमत पे, ठीक है। तो हाँ अब ये एकदम परफेक्ट बना है। अब जैसे मैं इसके नीचे की डर्ट हटाऊंगा ये सीधा पानी में जाएगा। तो गाइस यार फिर सोचना क्या है, बोल दिया तो हटा ही देते हैं। जल्दी से यहाँ पर ये सारी की सारी डर्ट गाइस मैं हटाता हूँ। और ये देखो गाइस अब बस ये जो लावा है ना सीधा जाना शुरू हो गया पानी में, और यहाँ पर अब बनेगा ये सीधा, ये देखो स्टोन बन गया ना। अब इसी तरीके से जितना पानी है सारा स्टोन बनता जाएगा, बनता जाएगा और बनता जाएगा। जल्दी से ना यहाँ पर ये वाली डर्ट भी मेरे को हटानी पड़ेगी, पहले थोड़ा सा नीचे उतरना पड़ेगा, इसको हटाता हूँ। और इस बारी गाइस ये लावा है तो मेरे को ना कूदना नहीं है इसके अंदर, क्योंकि अगर मैं गया तो इस बारी बचूंगा नहीं। अभी थोड़ा थोड़ा ना साइड साइड से निकलते हैं। अब अपना काम हो चुका है, अब नीचे चल के ना गाइस कुछ चेस्ट लगाते हैं। बट हाँ पहले जो चीज मैंने लेफ्ट साइड में करी है ना सेम टू सेम यही चीज मेरे को राइट साइड में भी तो करनी है, तो अभी यहाँ पर मैंने कर लिया है। अभी इधर का तो काफी ज्यादा परफेक्ट बन चुका है। सेम टू सेम गाइस जल्दी से ना उधर भी बना कर आते हैं। और वहां पर जाने से पहले ना ये काश डर्ट उधर लग जाती, शिट कोई नहीं। अभी जल्दी से यहाँ पर जितने भी स्काफोल्डिंग है इसे लगाकर चलते हैं ऊपर, और फटाफट से गाइस उस साइड पर भी सेम टू सेम यही काम हम लोग कर देते हैं। रुको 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 रुको, जल्दी से जितनी भी है सारी लगाता हूँ, चलते हैं गाइस ऊपर और फटाफट से वही चीज लेफ्ट साइड पर भी बना देते हैं। तो चलो गाइस यार फाइनली सेम टू सेम वही टनल मैंने अपोजिट साइड पर भी बना दिया है। अब बस इसके अंदर मेरे को लावा डालना है। तो चलो गाइस अभी फिलहाल यहाँ पर मैंने इसके अंदर लावा भी डाल दिया है। और एक चीज का याद रखना कि अगर आपकी जो मतलब कि जो ब्लॉक्स ग्लास लगा रहे हो कहीं पर भी मिस होंगे ना तो लावा जो है राइट लेफ्ट निकल जाएगा, और अगर ये एकदम एंड तक वाटर पे टच हो गया तो फिर आपको दोबारा से पानी लाकर डालना पड़ेगा और इस लावा को दोबारा से ठीक करना पड़ेगा। और ये देखो अभी ना फिलहाल ये एकदम आगे तक आकर टच हो गया है, तो एकदम नीचे तक आना चाहिए। अभी जल्दी से हम लोग यहाँ पर नीचे चलते हैं और ये जितनी भी डर्ट है ना इसको हटा देते हैं और एक बार चेक कर लेते हैं कि एकदम परफेक्ट बना है या फिर नहीं बना। मतलब कि बस चेक ये करना है कि एकदम ना एंड तक ना पहुंचे या पिस्टन तक पहुंचे, जहां तक हमने पिस्टन लगाए हैं। अभी फिलहाल एक बारी मैं और चेक कर लेता हूं, तो यहां तक आगे, इसके एक आगे, इसके एक आगे, बस इससे आगे नहीं, नहीं हाँ बस इससे आगे ही नहीं आना चाहिए।
ये चीज़ अपनी टेस्ट हो जाए बस, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। तो चलो गाइस फाइनली ये भी एकदम प्रॉपर बन चुका है। अभी अपना गाइस पूरा काम हो चुका है। अब हमें क्या करना है, जिसके अंदर हम सारा का सारा स्टोन लेंगे ना, मतलब कि नीचे जाकर चेस्ट लगानी है। तो जल्दी से यहाँ पर मैं एक जंप मारता हूँ, बट नीचे जाने से पहले गाइस ये जितना भी अबाड़ कबाड़ यहाँ पर लगाया ना, ये सारा का सारा तोड़ के मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। अभी फिलहाल सब कुछ हो चुका है, मेरे को एक बार अभी ऊपर भी जाना पड़ेगा, बट कोई नहीं, जब दोबारा जाएंगे ना अभी एक मतलब कि अभी दो राउंड लगने हैं ऊपर के, तो उससे पहले यहाँ पर मैं सब कुछ कलेक्ट कर देता हूँ। अब ऊपर से जितना भी स्टोन है वो सारा टूट के इसके अंदर गिरेगा। और एक सेकंड, नीचे क्रीपर भाई सब बैठे हैं, रुक जाओ, यहाँ पर पहले मैं ये ले लेता हूँ और अब चलता हूँ मैं नीचे। ओ ओ ओ आ रहा है ये तो आ रहा है, ओ भाई साहब ये पहले ही आ रहा है, रुक जाओ रुक जाओ, ले थोड़ा सा दूर चलते हैं। और अब मैं इसको मारूंगा, निकल यहाँ से, क्रीपर नहीं क्रीपर नहीं क्रीपर नहीं क्रीपर नहीं, तू दूर रह भाई, निकल यहाँ से, एक में ही मरियो ठीक है, तू गया और तू भी निकल और तू भी निकल, चल ठीक है। चलो भाई सबको मार दिया। एक्सपी भी मेरे को ना काफी ज्यादा मजा आता है एक्सपी गेन करने में, अपना सब कुछ रिपेयर हो जाता है यार आखिरकार। वो रहा एक बंदा, इसको भी मारा और दूर से मारो ना एक में ही मर जाता है। तो भी ये सब हो गया, इसको हटाओ, इसको भी हटा देते हैं। अब बस जिसके अंदर मेरे को सारा का सारा सामान कलेक्ट करना है ना, वहां पर जाकर मेरे को ब्लॉक्स लगाने दो। सबसे पहले यहाँ पर मैं थोड़े बहुत जितने भी ग्लासेस है इसको उठा लेता हूँ और यहाँ पर हम लोग एक लगा देते हैं। एक सेकंड रुक जाओ, एक लगेगा अपना इधर, दूसरा लगा देते हैं इधर, और एक लगेगा इधर और एक लगा देते हैं इधर। मतलब एक टाइप से ना पूरा पाइप की तरह बनने वाला है। तो बस मेरे को ये ध्यान रखना है कि जिधर मेरे को कलेक्ट करना है, चेस्ट का फेस ना गाइस इस साइड पे करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक इधर लगाते हैं, एक इधर, एक इधर, बस अभी ये इतने ही लगाने वाला हूँ मैं यहाँ पर, एक दो, ठीक है ठीक है, एकदम परफेक्ट है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने इसे कुछ इस टाइप का बना लिया है, आप चाहो जैसा मर्जी बना सकते हो, बट हाँ ये डिजाइन काफी ज्यादा अच्छा है। तो भी गाइस जल्दी से ना एक टेम्पररी ब्लॉक यहाँ पर रखते हैं और मुझे कुछ चेस्ट लेकर आनी है जो कि शायद से ऊपर रह गई है। एक मिनट रुक जाओ, अभी जल्दी से ऊपर जाना पड़ेगा। Okay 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 okay, finally मैं यहाँ पर ऊपर आ चुका हूँ। ओ नहीं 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 नहीं, नहीं मेरे को पता था यही कुछ होने वाला है, लावा में ना जाके गिर जाऊं भाई जल्दबाजी के चक्कर में। ओके गाइस फाइनली मैं आराम से ऊपर आ चुका हूँ। अभी यहीं कहीं पर मैंने अपना जो शलकर बॉक्स है वो छोड़ा था, वो देखो भाई कितना ज्यादा डेंजरस जगह पर है वो। अगर लावा के अंदर गया ना तो अपना बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। रुक जाओ, अपने जो कॉबल स्टोन है ना ये लेकर चलेंगे, इसको लगाते हैं यहाँ पर, एक दो तीन चार। जल्दी से इसे आ करना मैं गाइस उस साइड से तोड़कर कलेक्ट करूंगा ताकि ये उधर की तरफ में गिर जाए पर लावा में ना जाए। चलो ठीक है, ये पानी में गया है और ये पानी से जाएगा सीधा नीचे। मैंने कलेक्ट कर लिया अंदर जाने से पहले। अब मैं यहाँ से सीधा नीचे उतरता हूँ, इसको तोड़ के बाहर। अभी फटाफट से गाइस यहाँ पर जो ग्लास तोड़ा था उसको लगाते हैं। अब इसके आगे इसके अंदर जितनी भी चेस्ट थी ना वो मेरे को निकालनी है पहले बाहर, तो इसको यहाँ पर रखो। इसके अंदर ये रही भाई कितनी ज़्यादा चेस्ट है, तो आप लोग खुद अंदाजा लगा सकते हो मेरे को कितनी ज़्यादा उम्मीद है इससे। तो ओके गाइस अभी ना फिलहाल एक ब्लॉक यहाँ पर रखते हैं, उसके आगे हम लोग यहाँ पर रख लेते हैं एक चेस्ट, और इस वाले ब्लॉक को भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ, इसका कोई काम नहीं है। और गाइस अभी ना मेरे को इधर टोटल सात डबल चेस्ट लगानी है। वैसे आप लोग चाहो जितनी मर्जी लगा सकते हो, बट हाँ जितनी ज्यादा लगाओगे उतना बेटर है। अभी यहाँ पर मैं तीन चार मैं सात लगाने वाला हूँ, क्योंकि ये ना कुछ एकदम मस्त डिजाइन रहेगा और बराबर रहेगी, और जो चीज एकदम सिमिलर होती है वो एकदम बढ़िया लगती है। तो अभी जल्दी से टाइम वेस्ट नहीं करना, सारी की सारी लगाता हूँ। तो चलो गाइस अभी ना फटाफट से हम लोग यहाँ पर होपर्स लगाते हैं जितने भी मैं कलेक्ट करके लाया था। तो अभी फटाफट से यहाँ पर जितनी भी चेस्ट है सभी के अंदर ये लगने वाले हैं। तो एक दो तीन, अभी यहाँ पर थोड़ी सी चेस्ट और रह गई है। तो चलो गाइस अभी फिलहाल इसके अंदर लग गए हैं। अब सेम टू सेम इसी तरीके से ना गाइस मेरे को यहाँ पर भी एक चेस्ट रखनी है, और ये भी एक टाइप से डबल चेस्ट ही होनी चाहिए, और इसी तरीके से रखते हैं। और इसके अंदर भी गाइस अभी होपर्स लगने वाले हैं।
अब इसके बाद ना मुझे यहाँ पर नीचे चेस्ट लगानी है और थोड़ा सा मैंने गलत बना दिया था, जिस वजह से उसको तोड़ने के चक्कर में सारी की सारी चेस्ट को मेरी जो गोल्डन वाली एक्स थी वो टूट चुकी है। बट कोई नहीं, वो तो नॉर्मली मिल जाती है, गोल्ड अपने पास कमी नहीं है यार। अभी जल्दी से यहाँ पर लगाते हैं और सेम टू सेम जैसे इधर लगाया ना, मतलब थोड़ा सा ना आगे बढ़कर लगना चाहिए। अब क्या होगा कि जितना सामान ऊपर वाली चेस्ट में आएगा ना, पहले वो सारा का सारा नीचे मूव हो जाएगा, ठीक है। तो ओके गाइस यार, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, फाइनली काफी सारी चेस्ट मैंने इधर प्लेस कर दिया है और मैं कुछ ज्यादा ही चेस्ट लेकर आया था, बट हाँ काफी ज्यादा इधर चेस्ट लगी और मेरी थोड़ी बहुत बच भी गई है। तो चलो अभी फिलहाल ये पूरा का पूरा कनेक्शन अभी भी नहीं हुआ, क्योंकि जो नीचे वाला एरिया है ना, यहाँ पर भी होपर्स लगना बाकी है। तो ओके गाइस यार, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, अभी ना फिलहाल मैंने होपर्स की भी बाउंड्री बना दिया है। अब बस बीच एरिया में मेरे को यहाँ पर आइस लगानी है, आइस के ऊपर एक फेंस लगाना है ताकि पानी यहाँ से आगे ना जाए। इस फेंस को लगाकर ना मेरे को यहाँ पर एक तो ये मैंने गलत लगा दिया और ये टूटने में भी टाइम लेगा। ओके कोई दिक्कत नहीं, और ये टूट के सीधा किसी न किसी चेस्ट में चले जाएगा, मुझे मालूम था। तो अभी ना बस मेरे को यहाँ पर इसको इसे ऐसे खोल देना है। अब इसके बाद यार गाइस यार हम लोग चलते हैं यहाँ से सीधा नीचे। तो ये मार दी मैंने यहाँ पर प्यारी सी जंप। यहाँ पर थोड़ा सा ना पानी भर कर ले जाते हैं, दो तीन बकेट भर लेते हैं क्योंकि कुछ पता नहीं है कमी भी पड़ सकती है। तो यहाँ पर एक बकेट दो बकेट, बाकी ये कैसा पानी है खाली हो जा रहा है जहां से उठा रहा हूँ, बट कोई नहीं, ये शायद से अनलिमिटेड वाटर सोर्स नहीं था। बट अभी थोड़ा सा आगे चलते हैं। यहाँ पर गाइस यार देखो मैंने एक गलती कर दी, यहाँ पर ना चेस्ट थोड़ी सी एक ब्लॉक आगे होनी थी, बट उससे कोई इतना फर्क नहीं पड़ता है। यहाँ पर हम लोग इस तरीके से पानी डाल देते हैं, सामान बहकर आना आखिरकार आ गई है। तो ये जो है गाइस फेंस तक, ओके तो चलो ठीक है, यहाँ पर मैंने दो बकेट डाली थी इसलिए यहाँ तक आ गया। अब इसके बाद मेरे को यहाँ से भी डालूंगा तो फेंस की वजह से आगे तो जाएगा नहीं, तो एक बार डाल के यहाँ पर मैं देखता हूँ। चलो गाइस अभी ठीक है, पानी का एकदम फ्लो परफेक्ट है। अब बस मुझे कुछ नहीं करना, ऊपर जाके वो जो लीवर था ना गाइस उसे स्टार्ट करना है और अपना जो फार्म है गाइस वो चल पड़ेगा। जल्दी से यहाँ पर ऊपर चलते हैं, एकदम प्यारी सी छलांग लगा के, छलांग नहीं, ओके तो ये काफी ज्यादा बढ़िया लग रहा है। इसको स्टार्ट करके ना गाइस यार सबसे पहले ना मैं पहले चेक कर लूंगा एकदम ठीक चल भी रहा है या फिर नहीं। तो वो रहा इसका लीवर, जल्दी से हम लोग चलते हैं सीधा सामने। यहाँ से कुछ टूटे वूटे ना भाई, वो यहाँ पर डस्ट लगानी थी या नहीं लगानी थी, मैंने नहीं लगाई है पता नहीं, एक बार मैं चला कर देख लेता हूँ। तो ये रहा बटन, ये मतलब एक बटन है जिसको दबाते ही ये जो अपना फार्म है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अभी पहले तो यहाँ पर एक गलती से फेंस लगा दिया, इसको हटाया और ये मैंने दबा दिया बटन। ओके तो अभी ये स्टार्ट तो हुआ है, अभी फिलहाल सामने तक कनेक्शन नहीं गए। ओके तो मेरे को पता था ऐसी कुछ होगा। रेड स्टोन डस्ट यहाँ पर नहीं लगी थी, रुक जाओ, तो ये लगाई रेड स्टोन डस्ट, अब चला। ओके कनेक्शंस गए हैं, कनेक्शंस गए हैं, वो देखो वो देखो रेड स्टोन जा रहा है वहां पर। ओके कुछ तो हो रहा है गाइस। ओ ओ ओ ओ ओ थोड़ा सा मैं आगे चलता हूँ यहाँ पर देखने के लिए। ओ भाई देखो वहां पर गाइस, एक सेकेंड, वहां से कुछ स्टोन निकल रहा है। अभी फिलहाल थोड़ी बहुत ना गाइस मेरे को पहले डस्ट हटा लेनी चाहिए थी। तो गाइस यार देखो अभी ना फिलहाल भाग कर मैं इस साइड पर आ गया हूँ और अभी भी मैंने एक चीज नोटिस करी कि इस साइड पर तो मैंने कुछ कनेक्शंस करे ही नहीं है। ओ ओ ओ भाई ये काफी ज्यादा बड़ा था इसलिए इसमें थोड़ी बहुत चीजें रह गई है। तो पहली चीज तो यहाँ पर एक डस्ट लगेगी और इस साइड पर ना गाइज एक मिनट रुक जाओ, यहाँ पर ना भाई अभी काफी सारी चीजें रह रही है। तो पहले तो यहाँ पर एक लगेगा, उसके बाद जितने भी रिपीटर थे ना गाइज ये ग्यारह रिपीटर मेरे पास बचे हैं, तो ये भी सारे के सारे शायद से ना इधर लगने थे पहले तो, तो इन सबको भी जल्दी से यहाँ पर मैं लगाता हूँ। ओके इसके अंदर अब करंट आ रहा है, तो यहाँ पर से तीन तीन मेरे को चार चार टिक लगाने हैं पीछे की तरफ में। तो one two three four, one two three, नहीं नहीं इधर नहीं लगेगा, इधर नहीं लगेगा, इसको पहले हटाओ या कलेक्ट। यहाँ पर आएगी रेड स्टोन, इधर आएगा ये, ठीक है।
ओके गाइस, अभी फिलहाल यहाँ तक तो मैंने इसे कंप्लीट कर दिया और अभी फिलहाल ये काम होना स्टार्ट हो गया यहाँ पर, बट अभी तक इसके अंदर कुछ भी जाकर गिरा नहीं है। ये देखो गाइस काफी सारा है यहाँ पर, ये देखो गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो काफी सारा इधर स्टोन ना जनरेट होना स्टार्ट हो गया है। पांच पांच लेयर यहाँ से बनकर जाती है जैसे कोई मशीन हो। अभी फिलहाल वो वहां तक जाकर रुक तो गई है, बट अभी ना मेरे को एक चीज समझ नहीं आ रही कि आखिरकार इसमें मिस्टेक हो क्या रही है। एक मिनट रुक जाओ। तो गाइस यार देखो फाइनली पूरे के पूरे दो घंटे तक इस फार्म में ताका झांकी करने के बाद मुझे काफी सारी मिस्टेक्स मिली, जैसे कि कहीं कहीं पर ना ये रेड स्टोन डस्ट है वो मिस थी, पहले यहाँ पर मिस थी, इसे मैंने ठीक करा, उसके बाद भी ऐसी कई सारी जगह जहां पर ये नहीं थी, तो उन सभी जगह पर पहली बार तो मैंने लगाया और उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो ना पूरा पूरा काम करने लग गया। जितना भी आप ये देख पा रहे हो ना, जितना भी स्टोन है ये सारा का सारा ऑटोमेटिकली जनरेट हुआ है। तो ये फार्म करता क्या है ना, ये ऑटोमेटिकली जनरेट करता है, उसके बाद ना ऊपर से एक टीएनटी स्पॉन कर देता है। अब आप लोग कह रहे हो कि तो एक ही टीएनटी है तो एक ही बार ब्लास्ट होगा, बट ऐसा नहीं है। ये जो आप डेड कोरल देख पा रहे हो ये इसको आग लगाने के काम आता है, और ये जितना भी स्लाइम है और जितना भी मतलब पूरा है ना ड्यूपर, इसको डबल कर देता है, मतलब कि ये कभी खत्म ही नहीं होगा। अगर इसे चला दिया ना तो ये ऑटोमेटिकली टीएनटी गिराता ही रहेगा, गिराता ही रहेगा, गिराता ही रहेगा, कभी नहीं रुकेगा। और इस पूरे के पूरे जितना भी स्टोन है सारा ब्लास्ट होगा, ब्लास्ट होकर नीचे जाएगा पानी में और पानी से जाएगा हमारी चेस्ट में। अब ये सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा था, बट मैंने इसे जब रन कराया ना तो उसके बाद क्या हुआ, मतलब पूरा ठीक करने के बाद जब रन कराया तो पूरे के पूरे ना टीएनटी यहां पर गिरे और इतनी ज्यादा स्पीड में गिरे ना कि ब्लास्ट तो हुआ ही हुआ, साथ के साथ ना ये सब जगह भी ब्लास्ट होना स्टार्ट हो गई। तो मैंने जल्दी से इसे आकर यहां से पीछे से बंद करा, उसके बाद जो जो चीजें ब्लास्ट हुई थी ना वहां पर ऑब्सीडियन लाके लगा दिए ताकि अगली बार वो ब्लास्ट ना हो। बट अभी भी फिलहाल मेरे को नहीं पता कि चलने वाला या फिर नहीं चलने वाला, क्योंकि ये चीज ना मेरे को समझ नहीं आ रही कि आखिरकार टीएनटी गिर रहे हैं बट बहुत ज्यादा गिर रहे हैं। तो मुझे ना इसकी स्पीड कम करने के लिए ना कुछ इस टाइप के लिमिट, मतलब कि ये जो रिपीटर है ना ये लगाने पड़ेंगे। ये इससे क्या होगा कि ना मैं इसमें थोड़ा डिले डाल सकता हूँ, ये थोड़ा सा ना टाइम दे के गिरेंगे। तो भी ना जल्दी से एक बारी मैं थोड़ा सा सामने जंप मारता हूँ और इस बार स्टार्ट करके देखते हैं ये काम करता है या फिर नहीं करता था। तो थ्री टू वन, तो यहां पर भी मैंने बटन दबा दिया है, ये स्टार्ट हो चुका है। करंट गया, यहां पर एक टीएनटी गिरा है, दूसरा टीएनटी ये देखो पिछली बार की तरह सेम टू सेम हो रहा है। अब ये काम एकदम परफेक्ट करेगा, आपको ऐसा लग रहा है। वो देखो एक टीएनटी चला गया नीचे। तो यही गाइज एक छोटी सी दिक्कत आ रही है जो मेरे को समझ नहीं आ रही। मुझे ना इसके टीएनटी की स्पीड कम करनी पड़ेगी। बट हाँ जो भी है अपना जो फार्म है गाइज वो काम कर गया, मतलब आप लोग कह सकते हो इसमें दिक्कत है भी या फिर नहीं है। बस इसमें पता दिक्कत क्या आएगी कि जो टीएनटी है ना गाइज जब नीचे जाएंगे तो पानी वानी ना थोड़ा फैल जाएगा, तो कोई नहीं मैं पानी का एरिया थोड़ा सा बड़ा कर दूंगा। तो कुछ इसी टाइप का सीन है। बाकी तो अभी मैं नीचे चलकर दिखाता हूँ कि अभी फिलहाल इतनी सी देर में कितने टीएनटी मेरे पास इकट्ठे हो गए हैं। अभी फिलहाल देखो वहां पर दिक्कत आ गई, टीएनटी जो है स्पॉन होना बंद हो गए, क्योंकि मैंने उसमें एक चेंज करा था, मुझे लग ही रहा था वो बंद होगा, बट कोई नहीं मैं उसको दोबारा से अनलिमिटेड टीएनटी कर दूंगा। आप लोगों ने देखा होगा वहां पर एक टीएनटी था बट कॉन्टिन्यूसली कितने सारे गिरे हैं। अभी फिलहाल ये देखो इसके अंदर ये तो फिलहाल मेरा ही फेंका हुआ सामान यहाँ आके गिर रहा है। तो मैंने काफी ज्यादा कोशिश करी है इसको चलाने के लिए। अभी तो खैर ज्यादा कुछ इसके अंदर भरा नहीं होगा क्योंकि थोड़ी देर के लिए ही चला है, तो कहीं पर क्या पड़ा हुआ है कहीं पर क्या पड़ा हुआ है। बट हाँ यार जो भी है ये जब रन करेगा ना पूरा एकदम प्रॉपरली टीएनटी बिना रुके, तब इसके अंदर मुझे पूरी उम्मीद है इतने ज़्यादा स्टोन भर जाएंगे ना भाई खतरनाक ही सीन हो जाएगा। तो आपको क्या लगता है क्या मिस्टेक हो सकती है, या फिर जो टीएनटी है उसकी डिले स्पीड में कैसे डाल सकता हूं, मुझे कमेंट में जाकर जरूर बताना। मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग को इस चीज़ के बारे में पता होगा। तो वो देखो वो कैसे काम कर रहा है, बस कोई नहीं, मेरे को पता है उसके अंदर हल्का सा डिले डालते हैं, टीएनटी ऑटोमेटिकली गिरेंगे और नॉन स्टॉप जिंदगी भर गिरते ही रहेंगे। और बाकी यार स्टोन देखो कैसे इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं, मतलब कि इतने ज़्यादा स्टोन, मतलब एक टाइप से ना पहाड़ बन रहा है ऑटोमेटिकली। तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया था। मुझे इस टाइम पर खुशी इस बात की है, लास्ट टाइम ना ये पूरा टूट गया था बट अभी ये टूटा नहीं है। तो चलो यार अभी ना फिलहाल बारिश हो गई है, आज की वाली वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। गाइस मुझे कमेंट में करना मत भूलना। तो चलो गाइस यार आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से इस वीडियो को जाकर लाइक कर देना। इस वीडियो पर मैं एम करता हूं ओनली 5 लाख लाइक के लिए, तो सभी लोग जाओ जल्दी से लाइक का बटन दबा के गोल कंप्लीट कर दो। और हाँ यार जो भी चैनल पे नहीं है जल्दी से चैनल पर Subscribe कर दो यार फटाफट से। देखते हैं यार हम लोग 11 मिलियन कब तक पहुंचते हैं, तो फटाफट जल्दी Subscribe बटन दबा दो। और हाँ यार जिसने मुझे अभी तक Instagram पे फॉलो नहीं करा इंस्टा पे फॉलो कर लो। एंड मेरे से बात करने के लिए आप मेरा Discord सर्वर भी ज्वाइन कर सकते हो। Instagram एंड Discord दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो आज के इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में। Good bye.